नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, मैं Abhishek मिश्रा आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एंड आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ की NCERT History के भाग एक का चैप्टर नंबर फोर। हमारे आज के इस चैप्टर का नाम है विचारक विश्वास और इमारतें, और ये चैप्टर लगभग 600 ईसा पूर्व से लेकर के 600 ईस्वी के बीच के सांस्कृतिक विकास पर आधारित है कि इस टाइम पीरियड में सांस्कृतिक विकास कौन कौन से कितने हुए। देखो, अगर मैं इस चैप्टर की बात करें तो बेसिकली इस चैप्टर में हमको बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में मुख्य रूप से जानकारियां देखने को मिलती हैं। इसके अलावा हमारे सनातन धर्म की बहुत सारी मूर्तियां हैं जिनके बारे में आपको जानकारी देखने को मिलेगी। मंदिर कैसे बनवाए गए उनके बारे में जानकारी मिलेगी। विदेश से जो लोग यहां पर आए थे उन्होंने इन सभी चीजों को किस तरह से देखा, किस तरह से समझा, उन्होंने इसको किस प्रकार से वर्णन किया इसका, इस चीज के बारे में इस चैप्टर में आपको जानकारियां देखने को मिलती है। सबसे पहले विचारक यानी कि यहां पर जो लोग आए, विश्वास यानी कि जितने भी धर्म हैं, हमारा बौद्ध धर्म, सनातन धर्म और जैन धर्म, इन तीन धर्मों के बारे में जानकारी। और आपको मिलती इमारतों के बारे में, यानी कि जो स्तूप बनवाए गए, जो मंदिर बनवाए गए, जो विहार बनवाए गए, इन सभी के बारे में जानकारी इस चैप्टर में आपको देखने को मिलेगी। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। देखो, इस चैप्टर का Part 1 आ चुका है, बट उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाया था, तो वो वीडियो मैं डिलीट कर दूंगा। ये आपका Part 1 ही है, लेकिन इस Part 1 में Part 1 और 2 इन दोनों को ऐड करते हुए मैं चलूंगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, इसलिए आप चाहें तो ब्रेक लेकर के देख सकते हैं, लेकिन जिन्होंने Part 1 को देख लिया है वो Part 1 स्किप करके आप देख लीजिएगा। आगे जहां से पार्ट टू स्टार्ट होता है वहां से आप देखिएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ में हम आगे बढ़ते हैं और हमारे आज के इस चैप्टर का, हाँ, जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने नोट्स की लिंक दे दी है, अदरवाइज Whatsapp Number भी दिया गया, आप व्हाट्सएप पर मैसेज करके हमसे नोट्स प्राप्त कर सकते हो। साथ ही साथ जिन लोगों ने क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक की एनसीईआरटी का स्पेशल टेस्ट ज्वाइन करना है या फिर स्पेशल कोर्स ज्वाइन करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जाकर के आप सारे वीडियोज देख सकते हैं। हमारे इस चैप्टर का सबसे पहला पॉइंट मिलता है सांची की एक झलक। देखो, सांची के बारे में आपने काफी कुछ सुना होगा, ठीक है। अब यहां पर जो लोग आए थे, अंग्रेज आए थे, अंग्रेजों से पहले भी बहुत सारे लोग आए, तो इन लोगों ने किस तरह से इसको देखा, एक बार सांची के बारे में हम छोटी सी झलक देखते हैं। इसके बारे में इंपॉर्टेंट जानकारी दी जा रही। कहा जा रहा है कि भोपाल राज्य के प्राचीन अवशेषों में सबसे अद्भुत सांची कनखेड़ा की इमारतें, यानी कि अगर आप भोपाल में जाओगे और वहां पर सबसे प्राचीन अवशेष देखोगे तो उनमें से आपको जो सबसे अद्भुत मिलेगा, सबसे अलग मिलेगा, वो मिलेगा आपको सांची कनखेड़ा की इमारतें। ये अवशेष जो हैं यूरोप के सज्जनों को विशेषकर रुचिकर लगते हैं, यानी कि यूरोप के जो सज्जन व्यक्ति यहां पर आए थे उन्होंने इसको देखा तो उनको ये बड़ा अच्छे लगे, उनकी रुचि इसमें जाग गई। जिनमें से आते हैं Alexander Cunningham, major Alexander Cunningham ये एक हैं। मेजर अलेक्जेंडर कनिंघम ने इस इलाके में कई हफ्तों तक रुक करके अवशेषों का निरीक्षण किया, यानी कि इसके बारे में जानकारी प्राप्त की और वहां के अभिलेखों को पढ़ा। गुंबदनुमा ढांचे के बीचों बीच खुदाई की उन्होंने, इस खोज के निष्कर्षों को एक अंग्रेजी पुस्तक में लिखा, यानी कि अलेक्जेंडर कनिंघम जी जो ये व्यक्ति हैं, ये यहाँ पर सांची कनखेड़ा में काफी दिनों तक रहे। रहने के बाद में यहाँ की इमारतों को देखा, वहाँ के अभिलेखों को पढ़ा, वहाँ का जो गुंबदनुमा ढांचा था उसकी खुदाई भी करवाई और यहाँ पर उन्होंने जो भी जानकारी प्राप्त की उसको एक अंग्रेजी पुस्तक में लिखा। ठीक है, 19वीं सदी के यूरोपो यूरोपियों में Sanchi के स्तूप को लेकर काफी दिलचस्पी थी, यानी जो Sanchi का स्तूप है इसको लेकर के जो 19वीं सदी में यहाँ पर यूरोपीय व्यक्ति आए उनमें काफी दिलचस्पी थी। फ्रांसीसियों ने सबसे अच्छी हालत में बचे सांची के पूर्वी तोरण द्वार, तोरण द्वार यानी कि गेट, जिसके बारे में हमने क्लासिक्स में पढ़ा था। जिन्होंने क्लासिक्स की NCERT History को नहीं पढ़ा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जाकर के आप पढ़ लीजिएगा। तो तोरण द्वार को फ्रांस के संग्रहालय में प्रदर्शित करने के लिए शाहजहां बेगम से फ्रांस ले जाने के लिए इजाजत मांगी, लेकिन यहां पर इनको इजाजत नहीं मिल पाई थी। किसने मांगी? सबसे पहले फ्रांसीसियों ने। किसके लिए? जो सांची में सबसे अच्छी हालत में बचा पूर्वी तो, तोरण द्वार था, इसको कहां पर ले जाने के लिए? तो फ्रांस के संग्रहालय में प्रदर्शित करने के लिए इजाजत मांगी थी। कुछ समय के लिए अंग्रेजों ने भी ऐसी ही कोशिश की। सौभाग्यवश फ्रांसीसी और अंग्रेजी दोनों ही व्यक्ति सावधानी से प्लास्टर प्रकृतियों प्लास्टर प्रतिकृतियों से संतुष्ट हो गए, यानी कि प्लास्टर की कॉपी तैयार की गई इनसे, इनकी जो ये तोरण द्वार थे, और इसी से ये संतुष्ट हो गए और इनको लेकर के अपने यहाँ पर चले गए। ठीक है, इस प्रकार जो मूल कृति थी, यानी जो मूल आपका असली तोरण द्वार था, वो भोपाल राज्य में अपनी जगह पर ही रहा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भोपाल के शासकों जिनमें शाहजहां बेगम भी आती हैं और उनके उत्तराधिकारी भी आते हैं, जिनमें सुल्तान जहां बेगम है, इन्होंने इस प्राचीन स्थल के रखरखाव के लिए काफी धन अनुदान में दिया था। सुल्तान जहां बेगम ने वहां पर एक संग्रहालय बनवाया था, एक अतिथिशाला बनवाने के लिए अनुदान दिया। अब यहां पर रहते थे लोग, ठीक है, वहां रहते हुए बहुत सारे ए, मतलब वहां रहते हुए जॉन मार्शल ने पुस्तकें लिखी। देखो यहाँ पर जो भी व्यक्ति घूमने के लिए आता है उसको यहाँ पर संग्रहालय में, अतिथिशाला में रुकने का और देखने घूमने फिरने का मौका मिलता। यहां पर जॉन मार्शल रहे थे और रहने के बाद उन्होंने काफी सारी पुस्तकें लिखी और जॉन मार्शल ने सांची पर लिखे अपने महत्वपूर्ण ग्रंथों को सुल्तान जहां को समर्पित कर दिया था कि भाई हमने यहां पर जितनी भी जानकारी प्राप्त की उसको इस ग्रंथ में लिखा और ये ग्रंथ मैं अब आपको समर्पित करता हूं। ठीक है, आगे बढ़ते अगला पॉइंट मिलता है पृष्ठभूमि। अब पृष्ठभूमि में आपको काफी सारी चीजें देखने को मिलती हैं। ये बेसिकली इसमें हम आप पूरे चैप्टर में जो जो पढ़ेंगे उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दी गई है, उसका बेस आप ले सकते हैं। ठीक है, बेस यहां पर ऐसे आप समझ सकते हैं। यज्ञ और विवाद, इसको समझो। ईसा पूर्व प्रथम सहस्राब्दी का काल विश्व इतिहास में एक महत्वपूर्ण मोड़ माना जाता है। कब? ईसा मसीह के जन्म से पहले प्रथम सहस्राब्दी, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के लगभग 100 साल पहले का जो टाइम था, ये परिवर्तनकारी माना गया, महत्वपूर्ण मोड़ माना गया इस टाइम को। ठीक है, इस काल में ईरान में जरथुस्त्र चिंतकों का उदय हुआ था। एक मिनट, प्रथम सहस्राब्दी यानी कि सौ सौ साल, हाँ आप सौ साल या फिर हजार साल कह सकते हो, हाँ सौ साल ही होगा। ठीक है, हाँ, इसी टाइम पर क्या हुआ था, ईरान में जरथुस्त्र नाम के चिंतक चिंतक का उदय हुआ था, चीन में खुंगत्सी नामक चिंतकों का उदय हुआ था, यूनान में सुकरात, प्लेटो, अरस्तु इनका उदय हुआ था। मतलब ये उदय होने से अर्थ है कि ये लोग अस्तित्व में आए थे, इन्होंने अपने जो विचार थे वो लोगों के सामने प्रस्तुत करने शुरू कर दिए थे। और भारत में महावीर और बुद्ध जैसे चिंतकों का उद्भव हुआ था। यहाँ पर इन लोगों ने अपने विचारों को लोगों के सामने रखा, ठीक है। उन्होंने जीवन के रहस्यों को समझने का प्रयास किया कि भाई ये जीवन है, जीवन क्या है, जीवन क्यों है, जीवन किस लिए है, और जीवन में दुख आते हैं तो वो क्यों आते हैं, सुख आते हैं तो क्यों आते हैं, दुख की वजह क्या है, सुख की वजह क्या है, इन सभी चीज़ों को समझा। और यही वह समय था जब गंगा घाटी में नए राज्य और नए राज्य और शहर उभर रहे थे, ठीक है। इसी टाइम में क्या था, गंगा घाटी वाला जो इलाका है जहां पर आप देखते हैं, ठीक है, बिहार उत्तर प्रदेश में गंगा निकलती है, तो गंगा के घाटी वाले इलाके में नए नए शहर और राज्य उभर के सामने आ रहे थे। सामाजिक एवं आर्थिक जीवन में भी कई तरह के बदलाव आ रहे थे। आगे बढ़ते हैं। हाँ, यहां पर आपने क्या देखा, यहां पर आपने देखा कि ईसा पूर्व प्रथम सहस्राब्दी वाला जो काल है, इस टाइम में अनेक क्षेत्रों में, अलग अलग क्षेत्रों में, जैसे कि ईरान हो गया, भारत है, यूनान है, चीन है, इन सभी इलाकों में अनेक प्रकार के चिंतकों का उदय हो रहा हो रहा था, ठीक है। चिंतक कौन कौन से आपने यहाँ पर देख लिया, और ये चिंतक थे जीवन से जुड़ी हुई समस्याओं पर अपनी बात को रखते थे। इन्होंने इस समझने का प्रयास किया और अपनी बात को रखा। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है यज्ञों की परंपरा। इसको भी समझो। देखो यज्ञ आपने सुना होगा, यज्ञ काफी सारे लोग करवाते हैं, आज भी होते हैं, ठीक है। पहले भी यज्ञ होते थे। पहले दो यज्ञ बहुत इंपॉर्टेंट थे, एक था राजसूय यज्ञ और एक था अश्वमेघ यज्ञ, ठीक है। इन दोनों के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। पहले पॉइंट में कहा जा रहा है चिंतन, धार्मिक धार्मिक विश्वास और व्यवहार। क्या कहा जा रहा है? चिंतन, धार्मिक विश्वास और व्यवहार की कई धाराएं प्राचीन युग से चली आ रही हैं। अगर आप चिंतन की बात करें, यानी कि भगवान को जप, भगवान का ध्यान करना, भगवान के बारे में सोचना, उनके बारे में नाम जपना, ठीक है। चिंतन धार्मिक विश्वास की भाई धर्म को लेकर के हमारा विश्वास है, ठीक है, भगवान के प्रति हमारा विश्वास है। और व्यवहार, भगवान के प्रति हमारा व्यवहार कैसा है, लोगों के प्रति हमारा व्यवहार कैसा है, ठीक है। इसकी कई सारी धाराएं प्राचीन युग से चली आ रही है। आप भी देखते हो रामायण कितनी पुरानी है, कितने साल पुराने मतलब इतिहास पर आधारित है, ठीक है। पूर्व वैदिक परंपरा जिसकी जानकारी हमें पंद्रह सौ से एक हजार वर्ष पूर्व में पर वर्ष वर्ष पूर्व ईसा पूर्व में संकलित ऋग्वेद में मिलती है। देखो ऋग्वेद का संकलन आज से कितने वर्ष पूर्व हुआ, तो तीन हजार से पैंतीस सौ साल पहले ऋग्वेद का संकलन किया गया था। अच्छा, ऋग्वेद में हमको पूर्व वैदिक परंपराओं की जानकारी मिलती है कि भाई उस टाइम पर या फिर उससे पहले किस प्रकार की परंपराएं थीं, किस प्रकार के धार्मिक विश्वास थे, ये हमको जानकारी किसमें मिलती है, ऋग्वेद में, ठीक है। वैसे ही एक प्राचीन परंपरा थी जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, जो कि प्राचीन युग से चली आ रही थी, धार्मिक परंपरा जो थी उसी पूर्व वैदिक परंपरा जिसकी जानकारी मिलती है वैसी, हाँ ये जो चिंतन, धार्मिक विश्वास और व्यवहार की कई सारी धाराएं हैं ये वैसी ही थी, ठीक है। ऋग्वेद जो है अग्नि, इंद्र, सोम आदि कई देवताओं की स्तुति का संग्रह, यानी कि ऋग्वेद में आपको अग्नि देवता, इंद्रदेव और सोम, सोम एक प्रकार का पेय पदार्थ था, ठीक है, जिससे कि मतलब जैसे आज आप देखते हो दारू वगैरह बनती है, इसी प्रकार से सोम रस बनता था, ठीक है। तो सोम, इंद्र और अग्नि, ऐसे कई सारे देवताओं की स्तुति आपको ऋग्वेद में मिलती है। यज्ञों के समय इन इस इन स्रोतों का उच्चारण किया जाता था और लोग मवेशी, बेटे, स्वास्थ्य, लंबी आयु आदि के लिए प्रार्थना करते थे। देखो जब भी यज्ञ होता था तो यज्ञ से किस किस फल की इच्छा रखते थे लोग, मतलब आजकल देखते हो, आजकल व्यक्ति पूजा करते हैं तो कहते हैं कि भाई हमें पैसा प्राप्त हो जाए, हमें गर्लफ्रेंड मिल जाए, हमारी शादी हो जाए, हमारा घर बन जाए, हमारे पास गाड़ी आ जाए, अनेक चीज़ें मांगते हैं। लेकिन जब पहले यज्ञ होते थे तो यज्ञ में मवेशी यानी कि जानवरों के लिए यज्ञ किया जाता जाता था कि हमारे के जानवर सुरक्षित रहें और ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े, क्योंकि जानवरों से काफ़ी अधिक आमदनी होती थी, ठीक है। दूसरा बेटे, उस टाइम पर बेटे कम होते तो राजा महाराजा लोग, आपने देखा होगा दशरथ जी ने जिनके चार बेटे थे, राम, लखन, भरत, शत्रुघ्न, तो इन्होंने अपने बेटों की प्राप्ति के लिए यज्ञ किया था, ठीक है। इसके अलावा स्वास्थ्य के स्वस्थ रहें और लंबी आयु के लिए यज्ञ करवाए जाते थे, ठीक है। अगला पॉइंट मिलता है, शुरू शुरू में यज्ञ जो थे सामूहिक रूप से किए जाते थे। बाद में लगभग आज से 1000 से ईसा पूर्व से लेकर के 500 ईसा पूर्व, यानी कि आप ये कह सकते हो आज से 2500, ठीक है, 2500 से 3000 साल पहले कुछ यज्ञ घरों के मालिकों के द्वारा शुरू किए गए, ठीक है, कि भाई हम घर के मालिक हैं, हमारे पास पैसा है, धन दौलत है, अब हम पर्सनल यज्ञ करवाएंगे। पहले सामूहिक रूप से होते थे, फिर पर्सनल होने लगे। राजसूय और अश्वमेध जैसे जटिल यज्ञ सरदार और राजा ही किया करते थे। देखो अश्वमेध यज्ञ में क्या होता है, एक घोड़ा होता है, ठीक है, यज्ञ के दौरान वो घोड़ा छोड़ा जाता है और जितने इलाके में वो घोड़ा जाता है, चलता चला जाता है, वो पूरा इलाका उस राजा के अधीन माना जाता है। और जो व्यक्ति अधीन नहीं होता है, जो व्यक्ति घोड़े को पकड़ लेता है कि भाई हम आपके अधीन नहीं होंगे और हम आपकी अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे, हम अपने आपके घोड़े को पकड़ लेंगे, उसके साथ में राजा को युद्ध करना होता था, ठीक है। मतलब जो घोड़े को पकड़ता था वो जो यज्ञ करता है उस राजा के साथ में युद्ध करना होता था, जो जीतता था वो आगे बढ़ता था, ठीक है। इसके अनुष्ठान के लिए उन्हें ब्राह्मणों पुरोहितों ब्राह्मणों ब्राह्मण पुरोहितों पर निर्भर रहना पड़ता था। देखो राजसूय और अश्वमेघ ये दो यज्ञ जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इनको करना बहुत ही कठिन है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है वाद विवाद और चर्चाएं। इसमें सबसे पहला पॉइंट दिया रहा है कि समकालीन बौद्ध ग्रंथों में हमें चौसठ संप्रदायों या चिंतन परंपराओं का उल्लेख मिलता है। चिंतन परंपरा या फिर संप्रदाय का अर्थ ये, जैसे आप एक देखते हो आपको मिलता है बौद्ध धर्म, एक मिला जैन धर्म, इसी प्रकार से चौसठ संप्रदाय थे उस टाइम पर, ठीक है।
इनमें से इससे हमें जीवांत चर्चाओं और विवादों की एक झांकी मिलती है कि उस टाइम पर जो लोग थे वो जीवन के विषय में किस प्रकार से चर्चाएं किया करते थे, ठीक है। और जो विवाद हुआ करते थे, विवादों की भी एक झांकी मिलती है कि भाई लोगों के बीच में विवाद भी रहता होगा, ठीक है। क्या कहा जा रहा है, इससे हमें जीवांत चर्चाओं और विवादों, किसके बारे में, जीवन के विषय में चर्चा और विवाद होते रहते थे, दुख और मतलब सुख के बारे में चर्चा और विवाद होते थे, इनके बारे में हमको एक अच्छी खासी झांकी मिलती है, ठीक है। अभी समझो इस चीज को डिटेल में। शिक्षक एक जगह से दूसरी जगह घूम घूम कर अपने दर्शन या विश्व के विषय में अपनी समझ को लेकर एक दूसरे से तथा सामान्य लोगों से तर्क वितर्क करते थे। आजकल आप देखते हो टीचर एक जगह पर बैठ के पढ़ाते हैं, ठीक है, और वो जो पढ़ाते हैं वो शायद आपके जीवन में कहीं काम भी नहीं आएगा। जैसे कि मैथ में आप पढ़ रहे हो कॉस थीटा साइन थीटा, ठीक है, कहीं मुझे बताइएगा किस जगह पर आपके जीवन में काम आएगा। आप पढ़ रहे हो साइंस में, ठीक है, मतलब आप आपको खेती करनी है, ठीक है, और आप पढ़ रहे हो फिजिक्स केमिस्ट्री, आपके कहाँ पर काम आने वाली है? बहुत ही कम ऐसा होगा, मतलब मैं यही कहूँगा कि 0.01% ही आपके काम आएगा, ठीक है। पहले क्या होता था, पहले जो ये इन शिक्षकों की बात की जा रही है, ये चौंसठ संप्रदायों में से किसी एक संप्रदाय के शिक्षक होते थे और ये जगह जगह पर घूम करके जीवन के विषय में, किसके बारे में, दर्शन या विश्व के विषय में अपनी समझ को लेकर के दूसरों से और तथा सामान्य लोगों से तर्क वितर्क करते थे। अब जो ये चर्चाएं होती थी, ठीक है, चर्चाएं होती थी कुटागार शालाओं में, इसका अर्थ होता है नुकीली छत वाली झोपड़ियों में, जैसे कि ये एक ऐसी झोपड़ी है, ठीक है, यहाँ पर लोग बैठे हैं, ये नुकीली छत वाली झोपड़ी, ऐसी झोपड़ियों में ये चर्चाएं होती थी, या ऐसे उपवनों में होती हैं जहां पर घुमक्कड़ मनीषी, मनीषी का अर्थ होता है ज्ञानी व्यक्ति या फिर विद्वान, ठीक है, तो घूम घूम कर चलने वाले ज्ञानी लोग ठहरा करते थे, रुका करते थे, ठीक है। यदि एक शिक्षक अपने प्रतिद्वंदी को अपने तर्कों से समझा लेता था तो वह अपने अनुयायियों के साथ उसका शिष्य बन जाता था। इसको एक एग्जाम्पल समझो, जैसे कि भाई एक ये व्यक्ति है, इसके पास में 50 अनुयायी, मतलब इसके 50 शिष्य हैं। एक ये व्यक्ति जिसके पास में 75 शिष्य, ठीक है, दोनों के पास में। अब मान लो कि इस 50 शिष्य वाले व्यक्ति ने इस 75 शिष्य वाले व्यक्ति को अपने तर्कों से समझा दिया, जिससे कि भाई क्या हुआ, शास्त्रार्थ हुआ ज्ञान के बीच, दोनों लोगों के बीच में किसे ज्ञान ज्यादा है, किसका ज्ञान सही है, किसका ज्ञान गलत है, शास्त्रार्थ हुआ और ये शास्त्रार्थ में जीत गया, तो अपने 75 शिष्यों के साथ में ये व्यक्ति इसका अनुयायी हो जाएगा। 75, एक छिहत्तर और 50 कितने हो गए, एक सौ पच्चीस, एक सौ छब्बीस। हाँ, अब इसके पास में 126 शिष्य हो गए, ठीक है, और ये है इन सभी का कौन, गुरु, ठीक है, और ये है कौन, चेले, ठीक है। तो इस प्रकार से पहले होता था, ठीक है। कहा क्या जा रहा है, कहा जा रहा है यदि एक शिक्षक अपने प्रतिद्वंदी को, द्वंदी को अपने तर्कों से समझा लेता था, यानी कि उसको शास्त्रार्थ में हरा देता था या फिर समझा लेता था, तो वह यानी जो हारा है, जो समझ गया है, वह अपने अनुयायियों के साथ उसका शिष्य बन जाता था। इनमें से कई शिक्षक अपने, जिनमें महावीर और बुद्ध शामिल हैं, ठीक है। देखो महावीर और बुद्ध इसी प्रकार की मतलब धार्मिक परंपरा से निकल के आए, इसी प्रकार के मत से निकल के आए हैं, ठीक है। इन्होंने कई सारे शिक्षकों को समझा करके अपनी टोली में शामिल कर लिया होगा, अपने शिष्यों की सेना में शामिल कर लिया होगा, ठीक है। और ये दो लोग आगे बढ़े, ठीक है। तो महावीर और बुद्ध इसी प्रकार के शिक्षक हैं। वेदों के प्रभुत्व पर प्रश्न प्रश्न उठाते हैं। देखो इनमें से कई शिक्षक जिनमें महावीर और बुद्ध शामिल हैं, इन लोगों ने वेदों के प्रभुत्व पर प्रश्न उठाए हैं, ठीक है। उनका मानना है कि जीवन के दुखों से मुक्ति का प्रयास हर व्यक्ति स्वयं कर सकता है। देखो यहाँ पर जो ये बात कही जा रही है कि जीवन के दुखों से मुक्ति का प्रयास हर व्यक्ति स्वयं कर सकता है, ये काफी हद तक तो सही है, लेकिन अगर आप गहराई से समझेंगे तो नहीं सही, क्योंकि देखो हर व्यक्ति के पास में ज्ञान नहीं होता है, ठीक है। हर व्यक्ति के पास में ज्ञान नहीं होता है, उसे ज्ञान प्राप्त करने के लिए किसी एक माध्यम की आवश्यकता होती है, जैसे कि गुरु, ठीक है। अब गुरु को भी ज्ञान प्राप्त करने के लिए किसी न किसी एक माध्यम की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो वो माध्यम था उस टाइम पर वेद। वेदों से ज्ञान प्राप्त किया लोगों ने, ठीक है, गुरुओं ने, और गुरुओं से ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं कौन? आम जनता, ठीक है। फिर वेदों का संकलन दोबारा भी किया गया धीरे धीरे। तो इस प्रकार से मतलब ये इनकी इन, इन्होंने किस उद्देश्य से कहा होगा, देखो एक बात के कई सारे अर्थ निकलते हैं, तो इन्होंने किस उद्देश्य से कहा वो बात अलग की है। इन्होंने कहा कि वेदों के प्रभुत्व पर प्रश्न उठाए। इनका मानना यह था कि जीवन के दुखों से मुक्ति पाने के लिए हर व्यक्ति स्वयं प्रयास कर सकता है, ठीक है, हर व्यक्ति स्वयं कर सकता है। और ये समझ ब्राह्मणवाद के बिल्कुल भिन्न थी। ब्राह्मणों का मानना था कि अगर आपको अपने जीवन के दुखों से मुक्ति पानी है तो आपको वेदों की रास्ता पर चलना होगा, जो वेद कह रहे हैं वो आपको मानना होगा, ठीक है। जैसे कि हमने देखा ब्राह्मणवाद ये मानता था कि किसी व्यक्ति या किसी व्यक्ति का अस्तित्व उसकी जाति और लिंग से निर्धारित होगा। देखो आपका अस्तित्व क्या है, ठीक है, आप, आप वो आपके लिंग के आप पुरुष हैं या फिर आप महिला हैं या फिर आपकी जाति क्या है, इस आधार पर निर्धारित होगा, ठीक है, कि आपका अस्तित्व आगे चल करके क्या होने वाला है। यानी जन्म के आधार पर यह व्यक्ति के अस्तित्व को पूरा का पूरा मानते थे। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है बौद्ध ग्रंथ किस तरह किस प्रकार तैयार और संरक्षित किया जाए। देखो बौद्ध ग्रंथों के बारे में भी काफी सारी चर्चाएं मिलती हैं कि बौद्ध ग्रंथों को किस प्रकार से तैयार किया गया है, फिर किस प्रकार से संरक्षित किया गया। तो बुद्ध चर्चा और बातचीत करते हुए मौखिक शिक्षा देते थे। बुद्ध के किसी भी संभाषण को उनके जीवन काल में नहीं लिखा गया। याद रखना, बुद्ध जो थे वो मतलब अन्य शिक्षकों की तरह चर्चा करते थे और चर्चा करके बातचीत के माध्यम से अपने सामने वाले व्यक्ति को समझा करके मौखिक रूप से समझाते थे और समझा करके उसे शिक्षा देते थे, ठीक है। उन्होंने अपने जीवन काल में कोई भी पुस्तक नहीं लिखी, उनका कोई भी भाषण जो था वो लिखा नहीं गया उनके जीवन काल में। लेकिन जब उनकी मृत्यु हो गई तो उनकी मृत्यु के बाद में पांचवीं सब चौथी सदी ईसा पूर्व, यानी कि पांचवीं से चौथी सदी ईसा पूर्व उनके शिष्यों ने ज्येष्ठों या फिर वरिष्ठ श्रमणों, यानी कि जो उनके शिष्य जितने भी थे उनमें से जो सबसे बुजुर्ग थे या फिर जो सबसे अधिक विद्वान थे, उन लोगों ने क्या किया, एक सभा वैशाली में बुलाई। कहाँ पर? बेसली, जिसे आज हम लोग वैशाली के नाम से जानते हैं, यहाँ पर बुलाई, ठीक है। और वहां पर उनकी शिक्षाओं का संकलन किया। जैसे कि भाई बुद्ध की मृत्यु के बाद में इनके जो शिष्य थे, हम एक छोटी सी संख्या लेते हैं, मान लो कि भाई पचास इनके शिष्य थे, ठीक है। पचास में से दस शिष्य ऐसे थे जो कि बुजुर्ग थे, और बुजुर्ग होने के साथ साथ ये इन्होंने बुद्ध के साथ में काफी अधिक समय बिताया और बुद्ध की जितनी भी शिक्षाएं थी उनका इनको ज्ञान था। तो इन्होंने क्या किया, ऐसे लोगों को बुलाया जिनको बुद्ध की शिक्षाओं का ज्ञान है, कहां पर? वैशाली में, और इन उन सभी शिक्षाओं को लिपिबद्ध कर दिया, ठीक है, एक पुस्तक में लिख दिया, ठीक है। तो उन्होंने शिक्षाओं का संकलन किया, ठीक है। इन ग्रंथों को त्रिपिटक, ठीक है, जो जिन ग्रंथों में इन्होंने बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन किया उसको त्रिपिटक नाम से जाना गया। किस नाम से? त्रिपिटक। अब त्रिपिटक, त्रिपिटक शब्द का भी अर्थ है, इसका अर्थ है भिन्न प्रकार के ग्रंथों को रखने के लिए तीन टोकरियां। त्रिपिटक शब्द का अर्थ क्या है? भिन्न प्रकार के ग्रंथों को रखने के लिए तीन टोकरियां कहा गया। अच्छा, जो ये त्रिपिटक है इसमें कौन कौन से भिन्न प्रकार के तीन ग्रंथ आते हैं इसको भी समझ लो। इसमें सबसे पहले आता है विनय पिटक, जिसमें संघ या फिर बौद्ध मठों में रहने वाले लोगों के लिए नियमों का संग्रह किया गया कि अगर आप संघ या फिर बौद्ध मठ में रहने आ रहे हैं तो यहाँ पर आपको किन किन नियमों का पालन करना होगा, यानी कि संविधान, ठीक है। बुद्ध की शिक्षा जो है वो सुत्त पिटक में रखी गई है, यानी कि इन्होंने जितना भी बुद्ध का जो भी ज्ञान है वो सारा का सारा ज्ञान सुत्त पिटक में दिया गया है। और दर्शन से जुड़े हुए विषय अभिधम्म पिटक में मिलते हैं। तो अभिधम्म पिटक, सुत्त पिटक और विनय पिटक, ये तीनों मिलकर के क्या में बनते हैं? त्रिपिटक बनते हैं, ठीक है। और हर पिटक के अंदर कई सारे ग्रंथ होते हैं, ऐसा नहीं कि एक पिटक जो जैसे कि भाई अभिधम्म पिटक है जिसमें दर्शन से जुड़े हुए कई सारे विषय हैं तो इसमें केवल एक ही पुस्तक होगी, ऐसा नहीं है। हर पिटक के अंदर कई सारे ग्रंथ होते हैं। और बाद के युगों में बौद्ध विद्वानों ने इन ग्रंथों पर अपनी अपनी टीकाएं लिखी, ठीक है। जब बौद्ध धर्म श्रीलंका जैसे नए नए इलाकों में फैला तो दीपवंश और महावंश जैसे क्षेत्र विषय के बौद्ध इतिहास को भी लिखा गया। दीपवंश यानी कि द्वीप का इतिहास कि भाई इस द्वीप में ये धर्म इतना अधिक आगे बढ़ा, ठीक है। देखो मैं बार बार यहाँ पर एक शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं, बौद्ध धर्म, ठीक है। याद रखना बौद्ध कोई बौद्ध धर्म कोई धर्म नहीं, धर्म तो सिर्फ एक है जिसे हम कहते हैं सनातन धर्म, बाकी के सारे के सारे मजहब हैं। और स्टार्टिंग में भी हमने यहाँ पर आपको बताया था जब हम इसको पढ़ा रहे थे, संप्रदाय, क्या संप्रदाय, ये एक प्रकार का संप्रदाय है बौद्ध संप्रदाय, ठीक है। चौसठ प्रकार के संप्रदाय फिर चिंतन परंपराएं थी जिनमें से एक आपको मिलता है ये बौद्ध धर्म और जैन धर्म, ठीक है। आगे बढ़, बौद्ध संप्रदाय और जैन संप्रदाय, ठीक है। तो आप इसको याद रखना, ठीक है। तो याद रखना जब बौद्ध धर्म श्रीलंका जैसे नए इलाकों में फैला तो दीपवंश, जिसे हम लोग द्वीप का इतिहास का इस, इस नाम का एक इतिहास, और महावंश यानी कि महान इतिहास, जो बौद्ध धर्म की महान गाथाएं थी वो महान इतिहास में रखी गई, और दीपवंश में द्वीप का इतिहास के बाद इस द्वीप पर यह धर्म इतना अधिक आगे बढ़ा, ठीक है, इतिहास लिखा गया, ठीक है, जैसे क्षेत्र विशेष के बौद्ध इतिहास को लिखा गया। आगे बढ़ते इनमें से कई रचनाओं को बुद्ध की जीवनी, बुद्ध की जीवनी लिखी गई। हाँ, इनमें से कई रचनाओं में बुद्ध की जीवनी पर आधारित भी रचनाएं लिखी गई, ठीक है। ज्यादातर पुराने ग्रंथ पाली में हैं, बाद के युगों में संस्कृत में ग्रंथ भी लिखे गए। देखो पाली भाषा में कई सारे पुराने ग्रंथ लिखे गए थे, लेकिन बाद में संस्कृत में बौद्ध ग्रंथों को लिखा जाने लगा, ठीक है। अगला पॉइंट मिलता है, जब बौद्ध धर्म पूर्व एशिया में फैला तब फासियन और स्वयं संघ जैसे तीर्थयात्री बौद्ध ग्रंथों की खोज में चीन से भारत में आए। कौन आए थे? सबसे नंबर वन पे आते आपके सामने फासियन और दूसरे स्वयं संघ। ये लोग यहाँ पर क्यों आए थे? तो ये यहाँ पर बौद्ध ग्रंथों की खोज में आए थे कि भाई बौद्ध धर्म इतना अच्छा है, हमारे देश में आया तो हमको बौद्ध ग्रंथ अगर मिल जाएंगे तो उससे हम काफी अधिक जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। तो फासियन और स्वयं संघ जैसे, इसके बाद में और भी लोग आए थे, ठीक है, तो इनके जैसे तीर्थयात्री बौद्ध ग्रंथों की खोज में भारत में आए थे। ये पुस्तकें वे अपने देश में ले गए, यानी कि जो यहाँ पर जैसे कि त्रिपिटक मिला तो ये त्रिपिटक को अपने देश में ले गए, जहां विद्वानों ने इनका अनुवाद किया। हिंदुस्तान के बौद्ध शिक्षक भी दूर दराज के देशों में गए और बुद्ध की शिक्षाओं का प्रसार करने के लिए वे कई पुस्तकें भी अपने साथ में लेकर के गए, ठीक है। यानी यहाँ से जो बौद्ध शिक्षक थे, बड़े बड़े मतलब जो ज्ञानी पुरुष थे, बौद्ध धर्म का ज्ञान रखने वाले, वो लोग यहाँ से दूसरे देशों में भी गए, जो कि अपने साथ में पुस्तकें ले गए, बौद्ध धर्म का प्रसार किया, प्रचार किया। साथ ही साथ विदेशों से भी लोग यहाँ पर बौद्ध धर्म को जानने के लिए आए। जैसे कि आज के टाइम पर आप देख रहे हो श्री कृष्ण के, श्री कृष्ण की नगरी, मतलब आप तो हम श्री कृष्ण की नगरी ही कहेंगे, जिसे हम लोग कहते हैं वृंदावन, ठीक है, और मथुरा। तो यहाँ पर आजकल बहुत सारे लोग आ रहे हैं विदेशी, ठीक है, और यहाँ से भी बहुत सारे लोग जा रहे हैं जो विदेशों में श्री कृष्ण की लीलाओं का, गीता का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। तो इसी प्रकार से बौद्ध धर्म को जानने के लिए भी बहुत सारे लोग आ रहे थे। अगला पॉइंट मिलता है नियतिवादी और भौतिकवादी, इसको भी समझो। देखो इस वीडियो में हम एक एक टॉपिक को डीपली एक्सप्लेन कर रहे हैं। मैं आपसे सिर्फ इतनी अपेक्षा करता हूं कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो यूट्यूब को लगता है कि वीडियो लोगों को पसंद आ रहा है, ठीक है, और इस वजह से वो वीडियो को आगे बढ़ाता है। अगर लाइक नहीं करते हो तो यूट्यूब को लगता है कि ये लोगों को पसंद नहीं आया है, लोग देख करके निकल गए और कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए वो वीडियो को आगे नहीं बढ़ा। तो लाइक कर दीजिएगा। अब नियतिवादी और भौतिकवादी, इन दोनों में अंतर समझो। मक्खली गोसाल जो कि आजीवक परंपरा के विद्वान थे, उन्हें अक्सर नियतिवादी कहा जाता था, ठीक है। आ जाता है कभी कभी कि नियतिवादी किसे कहा जाता है, नियतिवादी का अर्थ क्या है, तो आजीवक परंपरा के विद्वान थे जिनका नाम है मक्खली गोसाल, ठीक है, इन्हें नियतिवादी कहा जाता। इनका विश्वास ये था कि सब कुछ पूर्व निर्धारित है, पहले से सब कुछ हो रखा, मतलब निर्धारित है, यानी कि इसको लिए कहावत भी कही गई है कि हुई है वही जो राम रचि राखा। क्या कहा गया है? हुई है वही जो राम रचि राखा, ठीक है, यानी होगा वही जो राम ने पहले से लिख कर के रखा हुआ है, ठीक है। और इसके आगे भी है कि क्या करी, का करी सकें बढ़ावें शाखा, ऐसे करके मुझे पूरी याद नहीं है, मुझे इतना ही याद है, ठीक है। तो आगे भी है, ठीक है, और मुझे पूरी याद नहीं है, ठीक है। तो इनका ये मानना था आजीविक परंपरा के विद्वान जिनका नाम है मक्खली गोसाल, ठीक है, कि भाई सब कुछ पूर्व निर्धारित है, ये नियतिवादी थे, ठीक है। इसके बाद में केस कंबलिन नामक दार्शनिक और हुए जो कि लोकायत परंपरा के थे, इन्हें सामान्यतः भौतिकवादी कहा जाता है। ये इस बात में विश्वास नहीं रखते थे कि सब कुछ पहले से निर्धारित है, और देखो विश्वास रखना भी नहीं चाहिए कि सब कुछ पहले से निर्धारित है। हाँ, काफ़ी हद तक निर्धारित होता है, लेकिन अगर सब कुछ पहले से ही निर्धारित है, कुछ भी चेंज नहीं हो सकता है, तो हम इंसानों को ज्ञान क्यों दिया गया, बुद्धि क्यों दी गई, सोचने की क्षमता क्यों दी गई? इसीलिए दी गई ताकि हम लोग सोच समझकर अपने हिसाब से निर्णय ले सकें और अपने आने वाले भविष्य को बदल सकें। जैसे कि आज के टाइम पर आप देखो, अगर आप पहले से और अब में अंतर देखो तो पहले आ, मात्र आप 10 साल पहले देख लो, जब भी आप गांव में जाओगे तो आप बहुत सारे पक्षियों को देखते होगे, आप जाकर के देखो पक्षी आपको नहीं मिलेंगे। पहले आप जब गांव जाओ जाते होगे तो आप बहुत सारे पेड़ पौधों को देखोगे रास्ते में, रोड पर, ठीक है, अब आपको नहीं देखने को मिलेंगे। पहले जब आप गाँव जाते थे तो आपको हर दरवाजे पर, मतलब आप बीस साल पुराना अगर आप इतिहास देखोगे तो हर दरवाजे पर एक न एक बैल की जोड़ी मिल जाती थी, गाय गाय बैल मिलते थे, अब आपको देखने को नहीं मिलते हैं। पहले प्रदूषण कम था, अब प्रदूषण और अधिक है। तो देखो हमारे सामने एक सीख है कि हम आने वाले समय में प्रदूषण को कम कर सकें, नहीं तो जब 10 सालों में इतना प्रदूषण बढ़ा है तो आने वाले 10 साल में कितना बढ़ेगा, ठीक है, कितने कैंसर के मरीज और पैदा होंगे, कितने टीबी के मरीज पैदा होंगे, ठीक है। तो इसको रोकने के लिए हमें बुद्धि दी गई है, पूर्व निर्धारित नहीं है सब, ठीक है। और इस दार्शनिक परंपरा के ग्रंथ नष्ट हो गए, जो भौतिकवादी थे, लोकायत परंपरा के जो दार्शनिक हैं, ये केस कंबल नामक दार्शनिक, इनके जो ग्रंथ हैं वो नष्ट हो गए, जिसके बारे इसलिए हमें अन्य परंपराओं से ही इनके बारे में जानकारी मिलती है। इनके बारे में इनके ही ग्रंथों से जानकारी हमको नहीं मिलती, क्योंकि इनके ग्रंथ नष्ट हो गए। केस कंबली नामक दार्शनिक है जो कि लोकायत परंपरा से थे और ये भौतिकवादी थे, ठीक है। आगे बढ़ते, यहाँ से आपका पार्ट टू स्टार्ट होता है, जो कि हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। हो सकता है कि एक घंटे से ऊपर की क्लास चली जाए, बट आप लोग रुके रहिएगा और हमारे साथ देखिएगा, ठीक है। कहा ही जा रहा है लौकिक सुखों के आगे महावीर का संदेश समझो। देखो यहां से हम जैन धर्म के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि जैन धर्म के जो तेईसवें तीर्थकर निकल के, चौबीसवें तीर्थकर निकल के आते जिनका नाम है वर्धमान महावीर, इन्होंने क्या संदेश दिए थे, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट मिलता है जैनों के मूल सिद्धांतों सिद्धांत छठी सदी ईसा पूर्व में वर्धमान महावीर के जन्म से पहले उत्तर भारत में प्रचलित थे। कहाँ पर? उत्तर भारत में, ठीक है, जो आपका उत्तरी इलाका है, जैसे कि आपका उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार है, यहाँ पर वर्धमान महावीर के जन्म से पहले ही जैन धर्म के काफ़ी सारे सिद्धांत छठी सदी ईसा पूर्व में ही प्रचलित थे, यानी फैले थे। देखो जैन धर्म के जो वर्धमान महावीर हैं ये अंतिम तीर्थकर थे, ठीक है, चौबीसवें और अंतिम तीर्थकर थे। इससे पहले तेईस लोग और आए थे जिन लोगों ने यहाँ पर अपने ज्ञान को बांटा, तो पहले से प्रचलित था। जैन परंपरा के अनुसार महावीर से पहले तेईस शिक्षक और हो चुके थे जिन्हें तीर्थकर कहा जाता था, यानी वे पुरुष जो, वे महापुरुष जो पुरुषों और महिलाओं को जीवन की नदी को पार पहुंचाते थे, यानी ऐसे व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति को तीर्थकर, तीर्थकर माना गया जो महापुरुष हो और महापुरुष ऐसा हो जो कि स्त्री और पुरुष दोनों के जीवन की नदी को पार पहुंचाते, यानी कि उनको ज्ञान दे सके और उन्हें आगे बढ़ा सके। अगला पॉइंट मिलता है, जैन दर्शन की सबसे महत्वपूर्ण अवधारणा यह है कि संपूर्ण विश्व प्राणवान है। इनका क्या मानना है? इनका मानना यह है कि संपूर्ण विश्व जो है वो प्राणवान है, सब पूरे विश्व में जीवन है, ठीक है। जीवों के प्रति अहिंसा, खास करके इंसानों, सॉरी इंसानों, जानवरों, पेड़ पौधों और कीड़ों मकोड़ों को मा-, ना मारना जैन धर्म का केंद्र बिंदु था। देखो जैन धर्म में सबसे बड़ा सिद्धांत यही है कि संपूर्ण विश्व जो है वो प्राणवान है, यानी कि अगर आप जो श्वास लेते हैं तो सांस के माध्यम से भी आपके मुंह में कुछ ना कुछ वायरस जाते हैं, वो भी प्राणवान है। ये भी कहा गया है कि आप जब सो करके उठें तो उठने के बाद में 48 मिनट तक आप पानी नहीं पी सकते। जबकि अगर आप हमारे अन्य चीज़ों में देखोगे, अगर आप हमारा ए, मतलब आयुर्वेद देखोगे या फिर अन्य डॉक्टरों की सुनोगे तो सभी कहते हैं कि जब भी आप उठें तो उठने के बाद में एक गिलास पानी ज़रूर पिएं, जबकि जैन धर्म मना करता है। जैन धर्म मना इसलिए करता है क्योंकि जब आप सोकर के उठते हैं तो मुँह के अंदर कई सारे कीटाणु होते हैं और इनका मानना है कि जीव की हत्या करना पाप है, ठीक है। और अगर आप पानी पीते हैं तो वो सारे कीटाणु मर जाते हैं। इनका, इनको ये कहना है कि भाई वो कीटाणु हैं, आप सो करके उठ गए, उन्हें अपने आप मरने दो, आप जीव हत्या मत करो, ठीक है। क्योंकि इनका मानना है कि संपूर्ण विश्व प्राणवान है, जीवों के प्रति अहिंसा, खासकर इंसानों, जानवरों, पेड़ पौधों, कीड़ों मकोड़ों को ना मारना जैन धर्म का केंद्र बिंदु है, ठीक है। अब इस लेवल की अहिंसा का ये पालन करते हैं, आप समझ सकते हो। जैन मान्यता के अनुसार जन्म और पुनर्जन्म का चक्र कर्म के द्वारा निर्धारित होता है, यानी आप जैसे कर्म करेंगे उसी आधार पर आपको पुनर्जन्म मिलेगा। अगर आपने अच्छा काम किया तो आपको अच्छा पुनर्जन्म मिलेगा, अगर आपने अच्छा काम नहीं किया तो उस हिसाब से आपको अगला जन्म मिलेगा। और कर्म के चक्र से मुक्ति के लिए त्याग और तपस्या की जरूरत होती है, यानी कि इनका मानना है कि अगर आपको जीवन के इस चक्र से, कर्म के चक्र से मुक्ति पानी है कि भाई अच्छा कर्म बुरा कर्म ना हो हमसे, बुरे कर्म ना हो अच्छे ही कर्म हो, तो इसके लिए आपको त्याग और तपस्या करनी होगी, ठीक है। ये संसार के त्याग से ही संभव हो पाता है। देखो अगर आपको कर्म के चक्र से मुक्त होना है कि अगर आप मतलब आपका जो भी काम हो वो किसी को भी हानि ना पहुंचाए, हमेशा आपका कर्म अच्छा ही रहे, तो इसके लिए आपको क्या करना है, जैन धर्म के अनुसार संसार का त्याग करना होगा। क्योंकि आप जो भी काम करेंगे उससे किसी न किसी व्यक्ति को हानि होगी। जैसे कि भाई आप व्यापार करने जा रहे हैं, ठीक है, पहले से वहां पर एक व्यापारी मौजूद है, आप व्यापारी, आप व्यापार करेंगे, मार्केट तो उतनी ही है, मार्केट तो बढ़ने वाली है नहीं, तो आपका अगर फायदा होगा तो इसको घाटा होगा, और इसको घाटा होगा यानी कि यहाँ पर क्या होगा, आपका जो आपको इसको आपको फायदा हो रहा है, इसको घाटा हो रहा है, यानी कि इसको बुरा लग रहा है, और यहाँ पर कर्मचक्र बन गया है, ठीक है, कि आपकी वजह से इसको घाटा हुआ, ठीक है। या फिर मान लो कि आप भाई भोजन, आप क्या है कि कहीं पर जा रहे हो, ठीक है, आप चल फिर रहे हो और आपने क्या किया, किसी व्यक्ति से झूठ बोल दिया, तो वो भी एक प्रकार का बुरा कर्म है, ठीक है। अगर आपको जीवन के कार्यों में रहना है, संसार में रहना है, तो आपको ऐसे कर्म करने ही होंगे जो कि गलत हैं। एक नहीं, गलत तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ऐसे कर्म करने होंगे जिससे कि लोग प्रभावित होते हैं, ठीक है, लोग प्रभावित होते हैं। तो इनका मानना यह था कि अगर आपको कर्म के चक्र से मुक्ति पानी है, ठीक है, तो आपको संसार से त्याग करना होगा, ठीक है, त्याग इसके द्वारा ही संभव है। इसलिए मुक्ति के लिए बिहारों में निवास करना एक अनिवार्य नियम था कि अगर आपको मुक्ति पानी है तो आप संसार को त्याग करके बिहारों में निवास कीजिएगा, ठीक है, बिहारों में, ठीक है। जैन साधु व साध्वी पांच व्रत करते थे। जो जैन साधु और साध्वी थे वो पांच प्रकार के व्रत करते। सबसे पहला व्रत यह था कि हत्या न करना, जीवों की हत्या बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। दूसरा, चोरी नहीं करना, चोरी नहीं करनी है। चोरी जो होती है, देखो दुनिया में अगर कोई भी पाप है तो एक ही पाप है, चोरी करना, ठीक है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये बात चाणक्य ने एक बार कही थी। कैसे समझो, आपने किसी व्यक्ति को मार दिया, ये भी एक चोरी, आपने उसके जीवन को चुरा लिया, ठीक है। आपने क्या किया, किसी व्यक्ति के सामने गलत कर दिया, ठीक है, आप किसी व्यक्ति के साथ में गलत किया तो आपने उसके साथ में अन्याय किया, उसके न्याय को चुरा लिया, ठीक है। आपने मतलब जो भी काम करोगे तो उसमें चोरी ही होगी, ठीक है। तो चोरी नहीं करना दूसरा व्रत था। तीसरा था झूठ ना बोलना, ठीक है, आप संसार में रहोगे तो झूठ बोलना ही पड़ेगा, इसलिए इन्होंने संसार के परित्याग का, संसार के त्याग का ही इन्होंने बात की। दूसरा ब्रह्मचर्य, अमृषा, ठीक है, और धन संग्रह ना करना। इनका कहना था कि भाई धन का संग्रह मत करो, जितना अधिक धन का संग्रह करोगे उतना अधिक आपको लालच बढ़ेगा, और लालच बढ़ेगा तो आपको फिर ए, मतलब ये पांच व्रत जो हैं आपके टूट जाएंगे, ठीक है। और ब्रह्मचर्य का आपको पालन करना होगा। ब्रह्मचर्य जो होता है, ब्रह्मचर्य में सिर्फ एक ही चीज नहीं आती, कई सारी चीजें आती हैं जिन्हें हम डिस्कस कर चुके हैं क्लास सिक्स की एनसीईआरटी में, ठीक है। अब जैन धर्म का विस्तार कैसे हुआ एक बार इसको भी डिस्कस करते हैं। धीरे धीरे जैन धर्म भारत के कई हिस्सों में फैल गया। बौद्ध की तरह ही जैन विद्वानों ने प्राकृत, संस्कृत, तमिल जैसी अनेक भाषाओं में काफ़ी साहित्य का सृजन किया। जैसे आपने देखा बौद्ध धर्म का के साहित्य का सृजन हुआ, इसी प्रकार से जैन धर्म के भी साहित्य लिखे गए, इनमें भी पुस्तकें लिखी गई, ठीक है। सैकड़ों वर्षों से इन ग्रंथों की पांडुलिपियां मंदिरों से जुड़े पुस्तकालयों में संरक्षित हैं।
जो भी जैन धर्म से जुड़े हुए ग्रंथ लिखे गए उनकी जो पांडुलिपियां हैं ये आप देख सकते हैं, इसी प्रकार की पांडुलिपियां हैं। मंदिरों से जुड़े हुए जो पुस्तकालय हैं वहाँ पर संरक्षित रखी गई। धार्मिक परंपराओं से जुड़ी हुई सबसे प्राचीन मूर्तियां जैन तीर्थकरों के उपासकों द्वारा बनाई गई थी। मूर्तियां भारतीय उपमहाद्वीप के कई हिस्सों में पाई जाती है। आपने कई बार देखी होंगी जैन धर्म की कई सारी मूर्तियां देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो जो मूर्तियां हैं वो तीर्थकरों के जो उपासक थे, ठीक है, जो 24 तीर्थकर हुए हैं उनके जो उपासक हैं उनके द्वारा इन मूर्तियों को बनाया गया था और वो आज भी हमारे देश के कई सारे भागों में देखने को मिलती हैं। ये आपको मिल रही है 14वीं सदी के जैन ग्रंथ की एक पांडुलिपि का पन्ना। क्या है, आप अगर इसको पढ़ सकते हो तो पढ़ के दिखाइए। आई थिंक दा लिखा, ये रा लिखा, दरक दरक पड़ूना पाड़ी रूबी लमशा, पता नहीं भाई क्या लिखा है, मैं इसे आसानी से नहीं पढ़ सकता, लेकिन हाँ अगर कोशिश करूँगा, ठीक है, तो पढ़ने की कोशिश कर सकते हो। जैसे कि भाई दरक लिखा है ये, ठीक है, दरक पा पन पड़ानाप डिरुवी डिरुवास लीगा, ठीक है, जो भी है, ठीक है, आप कोशिश कीजिएगा और अगर निकाल सकते हैं इसका अर्थ तो कंप्लीट इसका अर्थ निकाल कर कमेंट बॉक्स में बताना, मजाक कर रहा हूँ लेकिन हाँ कोशिश करना, ठीक है। अब बुद्ध और ज्ञान की खोज, हमने जैन धर्म के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली थोड़ी सी, ठीक है। अब बौद्ध धर्म के बारे में भी यहाँ पर थोड़ी सी बात कही जा रही है, समझो। बुद्ध उस युग के उस युग के सबसे प्रभावशाली शिक्षकों में से एक थे। एक मिनट, बुद्ध उस युग के सबसे प्रभावशाली शिक्षकों में से एक थे जिस युग में जैन धर्म का प्रसार हो रहा था, ठीक है, और ज्ञान की खोज की जा रही थी। सैकड़ों वर्षों के दौरान उनके संदेश पूरे उपमहाद्वीप में और उनके उसके बाद मध्य एशिया होते हुए चीन, कोरिया, जापान, श्रीलंका और समुद्र पार म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया तक फैले। देखो बौद्ध धर्म के जो भी सिद्धांत हैं, ठीक है, ये बहुत ही अच्छे हैं। देखो बौद्ध धर्म को मानना कोई, जैसे कि भाई आपने भीम बी आर अंबेडकर जी को देखा, इन्होंने एक बात कही थी कि भाई हम मतलब पैदा तो हुए हैं हिंदू लेकिन मरेंगे हिंदू नहीं। तो भाई इस्लाम धर्म के लोग गए, ठीक है, और इन्होंने कहा कि भाई आप इस्लाम को स्वीकार कर लीजिएगा, ठीक है, और ये उन्होंने अपने धर्म की बातें बताई, सभी ने अपने अपने धर्म की बातें बताई, लेकिन यहाँ पर इन्होंने बौद्ध धर्म को अंत में ज्वाइन किया था क्योंकि बौद्ध धर्म की जो बातें हैं वो बहुत ही अच्छी थी, ठीक है, सिद्धांत बहुत अच्छे हैं। तो जो गौतम बुद्ध थे, ठीक है, ये सबसे प्रभावशाली शिक्षकों में से एक थे और इनकी मृत्यु के बाद में सैकड़ों वर्षों में इनका जो ज्ञान है वो मध्य एशिया होते हुए चीन, कोरिया, जापान, श्रीलंका, समुद्र पार म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया तक फैला। सिद्धार्थ शाक्यगढ़ के शाक्य कबीले के सरदार के बेटे थे। सिद्धार्थ जो थे ये बुद्ध के बचपन का नाम है। बुद्ध के बचपन का नाम क्या है, प्रश्न आ जाता है तो याद रखना, सिद्धार्थ जो है बुद्ध के बचपन का नाम था। तो सिद्धार्थ शाक्य कबीले के सरदार के बेटे थे। जीवन के कटु यथार्थों से दूर उन्हें महल की चार दीवारी के अंदर सब सुखों के बीच बड़ा किया गया था। अब आपके मन में सवाल आ रहा हो कि ऐसा क्यों, मतलब जीवन के कटु यथार्थों से दूर क्यों? देखो, जब इनका जन्म हुआ था तो आप पहले पता होगा आपको कि पहले क्या होता था कि जो माँ बाप थे वो साधुओं को, ऋषि मुनियों को, जो ज्ञानी व्यक्ति थे उनको हाथ दिखा करके ये पूछवाते थे कि भाई हमारे बेटे का आगे भविष्य कैसा होगा। तो जब इनका जन्म हुआ तो इनके पिताजी ने कई सारे ऋषि मुनियों को बुलाया, ठीक है, और ये कहा कि भाई इनका हाथ दे करके बताओ, कुंडली दे करके बताओ कि भाई इनका भविष्य कैसा होगा, ठीक है। कुंडली बनाई गई और देखकर बताया गया, तो सभी ने ये कहा कि भाई ये जो व्यक्ति हैं, ठीक है, ये आगे चल करके संन्यास ले लेंगे और ये इस युग के सबसे प्रभावशाली व्यक्ति बनेंगे, ठीक है, संन्यास ले लेंगे, आप कितना भी प्रयास करो। जब सभी ने ये बात कही तो ये एक मतलब एक ऐसे व्यक्ति को लेकर के आए जिनसे इन्होंने मतलब हाथ दिखाया और उन्होंने भी यही बात की। जब सभी ये बात कर रहे थे तो इन्होंने उनसे समाधान पूछा, जो कि अंतिम व्यक्ति थे, उनसे समाधान पूछा कि भाई इसका समाधान क्या है। तो उन्होंने कहा कि भाई अगर आपको मतलब समाधान ही चाहिए है, मैं पूर्ण रूप से तो नहीं कह सकता, लेकिन समाधान इसका एक है, और वो समाधान ये है कि आप इनके आसपास माया को बिछा दो, ठीक है, इनको माया के जंजाल में डाल दो, इतना माया के जंजाल में डाल दो कि इनको संन्यास लेने का मन ही ना करे। तो जब ये बड़े हो रहे थे तो इनके आसपास सुंदर औरतें रहती थीं, एक भी पत्ता सूखा इनके पास, सूखा पत्ता तक इनके पास नहीं आता था। अच्छे अच्छे भोजन जाते थे, केवल जवान लोग इनके पास जाते थे, कोई भी बीमार व्यक्ति इनके पास नहीं आता था। ये उठते जागते सोते, ठीक है, नहाते धोते खाते पीते सुंदर सुंदर लोगों से घिरे रहते थे। तो इनके आसपास पूरा का पूरा माया जाल बिछा हुआ था, ठीक है। जीवन के कटु यथार्थों से दूर उन्हें महल की चार दीवारियों के अंदर सब सुखों के बीच में, इसी प्रकार के सुख, सभी सुखों के बीच में बड़ा किया गया। एक दिन उन्होंने अपने रथकार को उन्हें शहर घुमाने के लिए मना लिया कि भाई हमें शहर घूमने के लिए जाना है, और जो भाई उनका रथी था, रथकार था, उससे कहा कि भाई हमें शहर घुमाने के लिए। जब इनके पिताजी को ये बात पता चली तो उन्होंने क्या किया, पूरे शहर में जहां तक इनको घूमने के लिए जाना था का क्या किया, पहले सफाई करवा दी, जितने भी बीमार व्यक्ति थे उनको उनसे कहा कि भाई घर से बाहर नहीं निकलना है, जितने भी व्यक्ति मर गए थे या फिर जो मरने वाले थे उन सभी से कहा कि भाई आप घर से बाहर तभी निकलोगे जब ये सिद्धार्थ वहां से निकल जाएंगे, ठीक है, उससे पहले नहीं देखोगे। एक भी सूखा पत्ता तक रोड पे नहीं आएगा, जितने भी बूढ़े लोग हैं वो इनके सामने नहीं आएंगे, सब सुंदर और जवान लोग ही इनको देखने को मिले। ऐसी व्यवस्था कर दी, हर जगह पर साफ सफाई करवा दी, फूल बिछवा दिए, महल जैसा बनवा दिया, ठीक है। अब ये निकले घूमने के लिए। जब घूमने के लिए निकले तो बाहरी दुनिया की पहली यात्रा इनकी काफी पीड़ादायक रही। क्यों?
जब ये निकले तो सबसे पहले एक वृद्ध व्यक्ति से मिले, ठीक है, वृद्ध व्यक्ति से मिले और उन्होंने जीवन में पहली बार किसी वृद्ध व्यक्ति को देखा था। तो इन्होंने अपने रथ रथी से पूछा, जो रथकार था उससे, सारथी से पूछा कि भाई ये वृद्ध व्यक्ति कैसा, तो उसने कहा कि भाई एक दिन सभी को वृद्ध होना पड़ता है। फिर और आगे बढ़े तो इनको एक बीमार व्यक्ति मिला। इन्होंने देखा कि ये बीमार व्यक्ति कैसा जा रहा है, तो उन्होंने कहा कि भाई ये तो जीवन है, आज नहीं तो कल बीमार सभी को पड़ना है, कोई ना कोई बीमार पड़ता ही रहता है, हर कोई बीमार पड़ता है। तब इनके अंदर और अधिक ठेस पहुंची। उन्होंने कहा कि, कि भाई क्या मैं भी वृद्ध होऊंगा, क्या मैं भी बीमार पड़ूंगा? तो उन्होंने कहा कि हाँ भाई जरूर, आप भी बूढ़े होगे और आप भी बीमार पड़ोगे, आज नहीं तो कल, ठीक है। फिर जब और आगे बढ़े तो एक लाश को देख करके उनको गहरा सदमा पहुंचा। उन्होंने देखा कि भाई एक व्यक्ति जो है मर गया है और उसको लेकर के लोग जा रहे हैं, ठीक है। कहते ना कि भाई विधि का विधान कोई बदल नहीं सकता, ठीक है, विधि का विधान कोई बदल नहीं सकता। इनको संन्यास लेना था, इनकी कुंडली देख करके बता दिया गया था कि भाई संन्यास लेंगे ही लेंगे। तो यहाँ पर इन्होंने जब लाश को देखा तो इनको और अधिक गहरा गहरा सदमा पहुंचा। उन्होंने जब देखा और साथी से पूछा तो सारथी ने कहा कि भाई हर व्यक्ति को एक ना एक दिन मरना है, आप भी मरेंगे, इनसे ऐसा कह दिया गया। उसी क्षण उन्हें यह अनुभूति हुई कि मनुष्य के शरीर का क्षय और अंत निश्चित है। उनको ये पता चला कि भाई एक दिन, एक ना एक दिन मनुष्य का जो शरीर है, यानी जो उनका शरीर है वो मरेगा, ठीक है, मतलब एक दिन उसका क्षय हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा और वो मर जाएंगे। उन्होंने एक गृह त्याग किए हुए सन्यासी को भी देखा उसी टाइम पर, ठीक है। मानो बुढ़ापा, बीमारी, मृत्यु से कोई परेशानी नहीं थी उसे। मतलब वो व्यक्ति ऐसा दिख रहा था उनको, सन्यासी व्यक्ति, जिससे सन्यासी व्यक्ति में उनको ना बुढ़ापा दिख रहा था, ना ही बीमारी दिख रही थी और ना ही मृत्यु की कोई भी परेशानी दिख रही थी उनको। मतलब वो सन्यासी का अर्थ हुआ कि मतलब सब पूरे के पूरे संसार को त्याग करके वो मतलब भगवान के भजन में लीन होकर के चलता रहता, उसे किसी चीज़ से कोई मतलब ही नहीं थी, ठीक है। और उसने शांति प्राप्त कर ली थी, मतलब जो सन्यासी मिला उनको उसने शांति प्राप्त कर ली थी। इसी देख करके सिद्धार्थ ने निश्चय किया कि वो भी सन्यास का रास्ता अपनाएंगे। उन्होंने सबसे अच्छा जीवन वही देखा। कुछ समय बाद महल त्याग करके वे अपने सत्य की खोज में निकल गए। कुछ समय बाद उन्होंने महल को त्याग दिया और सत्य की खोज में निकल गए। सिद्धार्थ ने साधना के कई मार्गों का अन्वेषण किया, मतलब साधना करने के लिए उन्होंने कई सारे मार्गों को अपनाया, ठीक है। एक था शरीर को अधिक से अधिक कष्ट देना। इन्होंने सबसे पहले क्या किया, अपने शरीर को अधिक से अधिक कष्ट दिया, जिसके चलते वो मरते मरते भी बचे थे कि भाई इससे हमें हो सकता है कि ज्ञान प्राप्त हो जाए। और जैसा उन्होंने साधु को देखा था इस प्रकार से वो सन्या मतलब बन जाए, जैसे कि उन्होंने व्रत धारण कर लिया और मौन व्रत धारण करके बैठ गए, ठीक है, कि भाई अब जब तक ज्ञान प्राप्त नहीं हो जाएगा तब तक उठेंगे नहीं, भूख प्यास से तलपते रहे और ऐसे होते रहे, ठीक है। ऐसे क्या हुआ, वो मरते मरते बचे। इस अतिवादी तरीकों को त्याग करके, जो ये तरीके थे, इन अतिवादी तरीकों को त्याग करके उन्होंने कई दिन तक ध्यान करते हुए अंतिम ज्ञान प्राप्त किया। इन्होंने कई दिनों तक ध्यान किया और ध्यान करने के बाद में अंतिम ज्ञान प्राप्त किया। देखो यहाँ पर जो कष्ट देने की बात कही जा रही है, आपने कई बार सुना होगा, हमको ऐसी तपस्या देखने को मिलती है जिसमें नीचे आग जला ली, ऊपर लटके हैं, और ये कहा कि जब तक भगवान दर्शन नहीं दे देंगे तब तक हम लटके रहेंगे, और भगवान ने दर्शन दिए, ग्रंथों में ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है। उसी प्रकार से इन्होंने भी कोई ना कोई एक ऐसा काम किया होगा, ठीक है, जिससे कि इनको ऐसा लगा होगा कि भाई हमको ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, लेकिन प्राप्त नहीं हुआ, जिससे मरते मरते बचे। फिर इन्होंने ध्यान करते हुए अंतिम ज्ञान प्राप्त किया, ठीक है। इसके बाद से उन्हें बुद्ध अथवा ज्ञानी व्यक्ति के नाम से जाना गया, ठीक है। बाकी जीवन उन्होंने धर्म या सम्यक जीवन यापन की शिक्षा दी, ठीक है। मतलब आगे का जो जीवन उन्होंने जिया ज्ञान प्राप्त करने के बाद में, ज्ञान प्राप्त करने से पहले इनको जाना गया था किस नाम से, इनको जाना गया था सिद्धार्थ नाम से, और जब इन्होंने ज्ञान प्राप्त कर लिया तो इनको ज्ञानी व्यक्ति या फिर बुद्ध के नाम से जाना गया। और इसके बाद इन्होंने लोगों की मदद करके, लोगों को शिक्षा देकर के अपने जीवन का यापन किया। अच्छा, बुद्ध की शिक्षाएं क्या क्या हैं एक बार इसको भी देखते हैं। तो बुद्ध की शिक्षाओं को सुत्त पिटक में दी, दी गई कहानियों के आधार पर पुनर्निर्मित किया गया, ठीक है। सुत्त पिटक में इनकी शिक्षाओं को कहानी के रूप में वर्णित किया गया है। हालांकि कुछ कहानियों में उनकी अलौकिक शक्तियों का भी वर्णन किया गया है। दूसरी कथाएं दिखाती हैं कि अलौकिक शक्तियों के बजाय बुद्ध ने लोगों को विवेक और तर्क के आधार पर समझाने का प्रयास किया। देखो बुद्ध के पास में, देखो जितनी भी सुत्त पिटक में कहानियां मिलती हैं उन सभी कहानियों में बुद्ध की शिक्षाओं का संकलन किया गया, ठीक है। बुद्ध के ज्ञान को कहानी के रूप में प्रस्तुत किया गया है सुत्त पिटक में। अब इन कहानियों में से कुछ कहानियां ऐसी हैं जिनमें कहा जा रहा है कि बुद्ध को अलौकिक शक्तियां प्राप्त थीं। कुछ कहानियां ये भी बताती हैं कि अलौकिक अलौकिक शक्तियां प्राप्त होने के बाद भी जो बुद्ध थे इन्होंने उन शक्तियों का इस्तेमाल नहीं किया और विवेक और तर्क के माध्यम से, यानी कि लोगों को समझा करके, ठीक है, उन्हें ज्ञान प्राप्त करवाया और उसके आधार पर उन्होंने विवेक और तर्क के आधार पर लोगों को समझाने का प्रयास किया, ठीक है। आगे बढ़ते, बौद्ध दर्शन के अनुसार विश्व अनित्य है। अच्छा, अनित्य का अर्थ क्या होता है? अनित्य का अर्थ होता है नश्वर, अस्थिर, यानी कि ये सब आज नहीं तो कल मतलब नष्ट हो जाएगा, ठीक है। विश्व जो है अनित्य है और लगातार बदल रहा है, चेंज लगातार हो रहा है। और यह आत्मा विहीन, आत्मा विहीन का अर्थ होता है किसी मानवीय गुण का प्रभाव या किसी मानवीय गुण या प्रभाव का अभाव, ठीक है, यानी कि किसी भी मानवीय गुण का अभाव, जैसे आ, आ, हम देखते हैं, आप देखते हो, ठीक है, हम आपके अंदर मानवीय गुण हैं, ठीक है, गुण हैं या फिर मानवीय प्रभाव हैं। तो विश्व अनित्य मतलब एक मिनट, ये आत्मा विहीन है जो विश्व है, ये आत्मा विहीन का अर्थ है कि इसमें कोई भी मानवीय गुण नहीं है, ठीक है, मानवीय प्रभाव नहीं है इसके ऊपर कोई भी है, क्योंकि यहाँ कुछ भी स्थायी या शाश्वत नहीं है। ये क्षणभंगुर दुनिया, क्षणभंगुर का अर्थ होता है कुछ ही पलों में नष्ट हो जाने वाला, ठीक है। तो क्षणभंगुर दुनिया में मनुष्य जो है, दुख मनुष्य के जीवन का अंतर्निहित तत्व है, यानी कि मनुष्य के अंदर समाया हुआ एक तत्व है। क्या कहा जा रहा है? बौद्ध दर्शन के अनुसार जो विश्व है ये अनित्य है, यानी कि नश्वर है, अस्थिर है, यानी कि आज नहीं तो कल ये नष्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी स्थायी नहीं है, ठीक है, कुछ भी शाश्वत नहीं है। और ये क्षणभंगुर दुनिया में, यानी कि क्षण भर की, दुनिया में, कुछ ही पलों की दुनिया में, जैसे कि आज आप देखोगे हमारा आपका जीवन जो है सौ सालों का है, ठीक है, मतलब सौ सालों का जीवन है। और आजकल अगर देखा जाए तो साठ सत्तर साल ही की ही उम्र रह गई है, जो हम लोग खाना पीना खा रहे हैं उसके अनुसार, ठीक है। अगर देखा जाए तो इससे पहले हम आपके जीवन से पहले जहाँ पर आप रह रहे हो, क्या गारंटी उससे पहले वहाँ पर सौ पीढ़ियाँ नहीं गुजरी हैं। हम हम लोगों से पहले हमारे बाबा दादा, आप कितने लोगों को जानते हो बताइए कि कितनी पीढ़ियों को जानते हो और आप कितनी पीढ़ी से चले आ रहे हो, ठीक है। हो सकता है कि भाई आप जिस व्यक्ति से लड़ाई करने जा रहे हो वो वो आपके ही परिवार का हो, किसी न किसी पीढ़ी से चल करके आया हो, ठीक है, आपके ही वंशज हो, ठीक है। तो ऐसा होता रहता है, ठीक है। तो कहा ही जा रहा है इस छंगुर क्षण भंगुर दुनिया में मनुष्य के जीवन, दुख जो है मनुष्य के जीवन का अंतर्निहित तत्व है, यानी कि मनुष्य के साथ चलने वाला मनुष्य के अंदर निहित तत्व है जो कि है दुख, ठीक है। घोर तपस्या और विषयासक्ति, विषयासक्ति का अर्थ होता है सांसारिक विषयों के प्रति लगाव होना, ठीक है, सांस्कृतिक विषयों के प्रति लगाव होना, ठीक है, प्रति लगाव होना, हाँ वही आप कह सकते हो, ठीक है। तो क्या कहा जा रहा है, घोर तपस्या और विषयासक्ति के बीच मध्यम मार्ग अपनाकर मनुष्य दुख, दुनिया के दुखों से मुक्ति पा सकता है। किसने कहा? बौद्ध दर्शन के अनुसार इसे कहा जाता है कि भाई घोर तपस्या मतलब आप बहुत सारी तपस्या कर रहे हो और संसार के साथ में पूर्ण रूप से लगे हुए हैं, ठीक है। तो सांसारिक विषयों के प्रति आपका लगाव बहुत तेज है और आप घोर तपस्या करने में लगे हुए हो, तो ऐसे आपको ज्ञान प्राप्त नहीं होगा, ठीक है। क्या कहा जा रहा है, घोर तपस्या और विषयासक्ति के बीच मध्यम मार्ग अपना करके, ठीक है, आप संसार के साथ में थोड़ा बहुत लगाव भी रखिएगा, ठीक है, और तपस्या भी थोड़ी बहुत कीजिए, घोर तपस्या करने की जरूरत नहीं। इन दोनों के बीच में मध्यम मार्ग अपना करके बीच का मार्ग अपनाइएगा, ठीक है। ना ही आप घोर तपस्या कीजिएगा बहुत अधिक और ना ही संसार के साथ में आप पूर्ण रूप से लगे रहिएगा, मतलब पूरी की पूरी आपकी जो सोच है वो संसार के प्रति है कि भाई हमको ये भी चाहिए वो भी चाहिए, लालच भरा आपके अंदर, तो आपको ज्ञान प्राप्त नहीं होगा। मध्यम मार्ग अपनाकर मनुष्य दुनिया के दुखों से मुक्ति प्राप्त कर सकता है, ठीक है। बौद्ध धर्म की परंपराओं में भगवान का होना या ना होना अप्रासंगिक है। अप्रासंगिक का अर्थ होता है जिसका मौजूद प्रसंग में से कोई भी नाता ना हो, ठीक है, यानी कि बौद्ध धर्म से कोई भी नाता नहीं रखा गया है भगवान के होने या ना होने से। इन्होंने कहा कि भाई हमारा जो प्रसंग है, हमारी जो बात है, वो भगवान के होने या ना होने पर डिपेंड नहीं करता है। हम बात कर रहे हैं कि आप अपने दुखों से कैसे मुक्ति पा सकते हो, ठीक है, और दुखों से मुक्ति पाने के लिए आपको क्या क्या करना होगा हम वो बता रहे हैं। इसके लिए भगवान जो है वो इसको बीच में मत लाइएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बुद्ध मानते थे कि समाज का निर्माण इंसानों ने किया, ठीक है। हो सकता है कि दुनिया का निर्माण भगवान ने किया हो, लेकिन जो समाज है इसका निर्माण भगवान ने नहीं बल्कि इंसानों ने ही किया है, ठीक है।
और ना कि ईश्वर ने। बुद्ध ने जन्म मृत्यु के चक्र से मुक्ति, आत्मा ज्ञान और निर्वाण के लिए व्यक्ति केंद्रित हस्तक्षेप और सम्यक कर्म की कल्पना की है। यानी कि इन्होंने कहा है कि आपको अपने केंद्र में, यानी कि अपने ही अंदर हस्तक्षेप करना होगा और अच्छे काम करने होंगे, तभी आप जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्ति पा सकते हैं। कि भाई आपको बार बार जन्म और मृत्यु का सामना ना करना पड़े कि आप जन्म ले रहे हो, पूरी ज़िंदगी जी रहे हो, फिर मर जा रहे हो, फिर जन्म ले रहे हो, फिर मर रहे हो, ठीक है। और जन्म लेने के बाद में आपको जीवन में दुख ही दुख मिल रहे हैं, ठीक है, कि भाई आपने जन्म लिया, ठीक है, आप कहीं भूख के मारे लो रो रहे हो, कोई चीज़ आपको नहीं मिले उसके लिए रो रो रहे हो, आपको अच्छा स्वाद नहीं मिल रहा है, आप अच्छी चीज़ें खाने के लिए रो रहे हो, आप गाड़ी खाने, गाड़ी सॉरी खाने नहीं, गाड़ी चलाने के लिए रो रहे हो, घूमने के लिए रो रहे हो, ठीक है। इन सभी से अगर आपको जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्ति पाना है तो आत्मज्ञान प्राप्त करना होगा आपको, ठीक है। और निर्माण के लिए व्यक्ति केंद्रित हस्तक्षेप, यानी कि आपको अपने ही अंदर झांक करके अपने अंदर की बुराइयों को नष्ट करना होगा और सम्यक कर्म की कल्पना इन्होंने की है। आगे बढ़ते, निर्वाण का मतलब है अहम और इच्छा का खत्म हो जाना, यानी कि अगर आपको निर्माण प्राप्त करना है तो अपने अंदर की इच्छाओं को समाप्त करना होगा, ठीक है, जिससे गृह त्याग करने वालों को दुख के चक्र का अंत हो जाता है। जैसे कि भाई आपने गृह त्याग कर तो कर दिया, यानी कि आपने अपने घर को तो छोड़ दिया, लेकिन आपके मन में चिंता लगी कि भाई हमारे घर में यार पाँच सौ रुपये पड़े थे और वो हमको अभी तक मिले नहीं यार, कहाँ पर कोई चुरा के ना ले जाए, तो आपको ये लालच त्यागना होगा, अहम इच्छा त्यागनी होगी। आपने देखा कि भाई हमारा घर है, ठीक है, तो आपको वो सब त्यागना होगा, ठीक है, कि भाई हमारा घर है, हम जिसे चाहेंगे उसे देंगे, इस पर कोई कब्जा नहीं कर सकता, ये वो, मतलब आपको क्या करना है, निर्वाण का मतलब है कि अहम, यानी कि अपने अंदर के अहंकार और अपनी समस्त इच्छाओं का को खत्म करना होगा, जिससे गृह त्याग करने वाले जो हैं उनके दुख के चक्र को खत्म किया जा सके, ठीक है, दुख के चक्र का अंत हो सका हो सकता था। बौद्ध परंपरा के अनुसार अपने शिष्यों के लिए उनका अंतिम निर्देश था कि तुम सब अपने खुद अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद ही अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना है। बुद्ध ने अपने सभी शिष्यों के लिए अंतिम निर्देश दिया था, वो ये था कि भाई तुम सभी को अपने आप आगे बढ़ना होगा। जैसे कि भाई एक बहुत ही अच्छा मैसेज आपके साथ आपके पास जाएगा इसको लेकर के। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, टीचर के ऊपर पूर्ण रूप से डिपेंड हो जाते हैं कि भाई सर आप जैसा ऐसा बताएंगे हम वैसा वैसा करते चलेंगे और आप ही हमें एग्जाम को पास करवा दीजिएगा, आप जितना बताएंगे हम याद कर लेंगे, आप जितना बताएंगे हम लिख लेंगे, आप जितना बताएंगे हम पढ़ लेंगे और आप बता दीजिएगा हम उसी तरह से तैयारी करेंगे, आगे बढ़ेंगे। देखो ऐसे कोई भी यूपीएससी क्लियर नहीं होने वाली है, ठीक है, आपका एग्जाम नहीं निकलने वाला है। आपको अपने लिए खुद ही ज्योति बनना होगा हर क्षेत्र में। अगर आप सफल होना चाहते हैं, आपको जॉब करनी है, तो आपको खुद आगे बढ़ना होगा, ठीक है। जब तक आप खुद आगे नहीं बढ़ोगे तब तक ज्ञान नहीं प्राप्त कर पाए। जैसे कि भाई मैं एग्जाम्पल से बताता हूँ, यहाँ से जैसे कि भाई आप रह रहे हैं कश्मीर से कन्याकुमारी तक आपको जाना है, ठीक है। आप कश्मीर से कन्याकुमारी तक जाने वाले किसी एक व्यक्ति से आप मिले, ठीक है, और मतलब आ, क्या है कि उससे आपने पूछा, उसने बता दिया कि यहाँ से यहाँ जाओ, वहाँ से वहाँ जाओ, ऐसे ऐसे करो और आप कन्या से कश्मीर से कन्याकुमारी तक जा कर के सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हो। और आप भाई क्या है कि आपको तो आ, मतलब हाँ एक मिनट, किसी व्यक्ति से मिले, उसने आपको इसकी जानकारी दे दी, ये जानकारी जान करके आपको अच्छे ढंग से पता चलेगा कि यहाँ से यहाँ तक का रास्ता क्या है, या फिर आप खुद यहाँ से चलोगे और यहाँ तक जाओगे। एक व्यक्ति एक एक मतलब दो स्थितियाँ आप समझिएगा कि एक स्थिति में आप कश्मीर से कन्याकुमारी तक जा करके स्वयं उस चीज़ का अनुभव कर रहे हैं तो ये चीज़ आपके ज़्यादा समझ में आएगी, या फिर किसी व्यक्ति से मिलकर के आप यहाँ से यहाँ तक जाने के रास्ते के बारे में पूछ रहे हैं, दोनों में से आपको समझ में कौन सा ज़्यादा आएगा, आपके अंदर कौन सा बैठ जाएगा, याद कौन सा रहेगा ज़्यादा समय तक, ठीक है, आपके लिए अच्छा क्या है वो आप समझ पा रहे होंगे। आपका खुद का अनुभव ही आपके काम आएगा। इस व्यक्ति ने आपको बता जरूर दिया है, लेकिन आज नहीं तो कल आप ये भूल जाएंगे, ठीक है, लेकिन आप अगर खुद वहां पर जाकर के आए हैं तो आप ये कभी भी नहीं भूलेंगे, ठीक है। वही चीज यहां पर बुद्ध ने ये निर्देश दिया था कि भाई तुम सब अपने लिए खुद ही ज्योति बनो, क्योंकि तुम्हें खुद ही अपनी मुक्ति का रास्ता ढूंढना है, कोई नहीं आएगा आपको और मुक्ति दिलाने के लिए। व्यवहार में बौद्ध धर्म, इसको भी समझो। सुत्त पिटक के लिए एक उदाहरण में बुद्ध सिगल नाम के एक अमीर गृहपति को सलाह दे रहे हैं। क्या कहा जाए, सुत्त पिटक के से लिए गए एक उदाहरण, यानी कि देखो सुत्त पिटक से यहाँ पर सुत्त पिटक से यहाँ पर एक उदाहरण लिया गया है जिसमें बुद्ध जो है सिगल नाम के एक अमीर गृहपति को सलाह दे रहे हैं। क्या सलाह दे रहे हैं, दो पॉइंटों की मदद से समझो। पहले में कहा जा रहा है अमीर मालिक को अपने नौकरों और कर्मचारियों की पांच तरह से देखभाल करनी होगी, ठीक है। पहला, उनकी क्षमता के अनुसार उनसे काम लेना होगा, ठीक है। अगर आपको दुखों से मुक्ति पानी है और आपको मतलब अच्छे से चलना है तो इन्होंने एक उदाहरण के माध्यम से शिक्षा दी थी कि भाई आप अमीर व्यक्ति हैं, अच्छी बात है, आप पांच तरह की देखभाल करो अपने कर्मचारियों की। सबसे पहले उनकी क्षमता के अनुसार उनको काम दो। दूसरा, उन्हें भोजन और मजदूरी दे करके, ठीक है, उनको भोजन दो और जो उन्होंने काम किया उसकी उनको मजदूरी दो। तीसरा, बीमार पड़ने पर उनकी परिचर्या करवाइए, यानी कि उनकी दवा करवाओ, बीमार पड़ने पर उनकी परिचर्या करके उनके साथ सुस्वाद भोजन बांट कर, यानी कि जैसा भोजन आप खा रहे हैं वैसा ही उनको भी दीजिएगा। ऐसा नहीं कि आप पकवान खा रहे हो, मतलब छप्पन प्रकार के भोग खा रहे हो और उनको आप छप्पन प्रकार के भोग नहीं खिला रहे, ठीक है। मतलब आप छप्पन प्रकार के भोग खा रहे हो और उनको आप क्या खिला रहे हो, सूखी रोटी। छप्पन नहीं तो कम से कम दो प्रकार के भोग तो खिला ही दो, ठीक है। जैसा स्वाद, जिस स्वाद का भोजन आप खाना चाहते हो उसी स्वाद का भोजन उनको भी खिलाओ, ठीक है। इसमें यह नहीं कहा गया कि आप छप्पन प्रकार के ही भोजन उनको खिलाओ, ठीक है। अगर आप छप्पन प्रकार के खा रहे हो, जैसे आप खा रहे हो वैसे उनको खिलाओ, ठीक है। और समय पर समय पर उनको छुट्टी भी दे करके आप पांच तरह से आप अपने कर्मचारियों की देखभाल कर सकते हो। कुल के लोगों को पांच तरह के पांच तरह से श्रमणों और ब्राह्मणों, श्रमण यानी कि जिन्होंने सांसारिक जीवन को त्याग दिया, कुल के लोग जो थे उनको पांच तरह से श्रमणों और ब्राह्मणों की देखभाल करनी चाहिए, ऐसा इन्होंने कहा। कर्म, वचन, मन, यानी कि आए कर्म, वचन और मन, इन तीन तरह से अनुराग द्वारा, यानी कि आपके जो कर्म हैं उनके द्वारा श्रमणों और ब्राह्मणों को दुख नहीं पहुंचना चाहिए। आपके वचन जो भी आप वचन दें उनको पूर्ण करो, उससे उनको दुख नहीं पहुंचना चाहिए। और तीसरा मन से, ठीक है, मन से इनका आदर करो। उनके स्वागत में हमेशा घर खुले रख करके, मतलब जब भी आपके घर पे कोई ब्राह्मण या फिर श्रमण आ रहा है, श्रमण जिसने सांसारिक जीवन का त्याग कर दिया, सन्यासी आ रहा है, तो आप उसके अपना घर के दरवाजे खोल करके उसका स्वागत करो, ठीक है। उनकी दिन प्रतिदिन की जरूरतों की पूर्ति करके, ठीक है, आप इस तरह से पांच तरह से श्रमणों की देखभाल कर सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो ये देखिए, ये बौद्ध धर्म की शिक्षाएं हैं जो कि बुद्ध ने दी हैं, सूत्र पिटक में मिलती हैं। उदाहरण के माध्यम से यहाँ पर दो एग्जाम्पल दिए गए। आगे बढ़ते हैं, बुद्ध के अनुयायी जो थे उनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी मिलती है। धीरे धीरे बुद्ध की शिक्षा का दल तैयार हो गया और इसलिए उन्होंने संघ की स्थापना की। ऐसे भिक्षुओं की एक जगह पर संस्था, एक संस्था जो कि धम्म के शिक्षक बन गए। क्या कहा जा रहा है, धीरे धीरे जब बौद्ध धर्म में कई सारे लोग आते गए, जो बुद्ध के की शिक्षा, बुद्ध के शिष्यों का जब दल तैयार हो गया तो इन्होंने क्या किया, संघ की स्थापना की, ठीक है, जो कि ऐसे भिक्षुओं की एक संस्था थी जो धम्म के शिक्षक बन गए, यानी कि यहाँ पर आए, ज्ञान प्राप्त किया, ठीक है, संघ में संघ की स्थापना की जिसमें लोगों को लाए, ठीक है, और आने के बाद में जो लोग आए उनको ज्ञान दिया और ज्ञान देने के बाद में धम्म का शिक्षक बना दिया, यानी कि धर्म का शिक्षक बना दिया। ये श्रमण एक सादा जीवन बिताते थे, उनके पास जीवन यापन के लिए अत्यावश्यक चीज़ों के अलावा कुछ नहीं होता था, यानी कि जीवन जीने के लिए जो अति आवश्यक चीज़ें हैं केवल वही ये लोग रखते थे। श्रमण लोग जो थे केवल वही चीज़ों को रखते थे और बाकी की किसी भी चीज़ को ये लोग नहीं रखते थे, ठीक है। चूंकि वे दान पर निर्भर थे इसलिए उनको भिक्खु कहा गया। क्या कहा गया? भिक्खु कहा गया, कहा जाता था। याद रखना इसमें क्या कहा जा रहा है, कहा जा रहा है धीरे धीरे जब बुद्ध की शिक्षा शिष्यों का दल तैयार हो गया तब संघ की स्थापना की गई और भिक्षुओं की एक संस्था जो कि धम्म के शिक्षक बन गए, ठीक है, भिक्षुओं की एक संस्था तैयार हो गई जो कि धम्म के शिक्षक बन गए। और ये लोग क्या करते थे, इनके पास में सबसे पहला सादा जीवन बिताते थे, ठीक है, बिल्कुल सादा, और जो चीज़ें अति आवश्यक है जीवन जीने जीने के लिए उसके अलावा और कोई भी चीज़ अपने पास नहीं रखते थे, ठीक है। और चूंकि ये भीख मांगकर अपना जीवन बिताते थे दान के माध्यम से, तो इनको भिक्खु कहा गया, ठीक है। अगला पॉइंट मिलता है, शुरू शुरू में सिर्फ पुरुष ही संघ में शामिल हो सकते थे, लेकिन बाद में महिलाओं को भी अनुमति दी मिल गई, ठीक है। देखो बुद्ध ने जब महिलाओं को इसमें अनुमति दी थी तो बुद्ध ने कहा था कि अगर इसमें महिलाओं को ना मतलब लाया जाता तो ये धर्म पूरे हजार साल तक चलता, ठीक है। अगर महिलाएं इसमें प्रवेश ना करती तो हजार साल तक चलता, लेकिन चूंकि महिलाओं ने इसमें प्रवेश ले लिया है तो ये धर्म केवल पाँच सौ पाँच सौ साल तक ही चलेगा और हो सकता है उससे भी कम चले, ठीक है। ये बात बुद्ध ने कही थी और ऐसा हुआ भी था, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जब इन्होंने ऐसा कहा, ठीक है, जब स्टार्टिंग में जब केवल पुरुष ही सम्मिलित थे, महिलाओं को अनुमति नहीं मिली थी, तो बौद्ध ग्रंथों के अनुसार बुद्ध के एक प्रिय शिष्य थे अंगद, सॉरी आनंद, इन्होंने बुद्ध को समझाकर महिलाओं के संघ में आने की अनुमति प्राप्त की थी। जब ये बुद्ध को समझाने के लिए गए थे आनंद, जो कि बुद्ध के प्रिय शिष्य थे, तो बुद्ध ने कहा कि भाई महिलाओं को इसमें प्रवेश मत दीजिएगा। तो इन्होंने कहा क्या कहा भाई क्यों? तो उन्होंने कहा देखो हर बात का ना अर्थ नहीं होता है कि महिलाओं को, महिलाएं जो होती है अपने आप में शक्ति होती हैं, ठीक है। बुद्ध ने इस बात का इनको अर्थ नहीं बताया, ठीक है, कि आखिरकार क्यों महिलाओं की वजह से बौद्ध धर्म एक हज़ार साल तक नहीं चल पाएगा, पाँच सौ साल तक ही क्यों चलेगा, ठीक है। आज अगर आप देखो तो बौद्ध धर्म है बहुत अच्छा, लेकिन बौद्ध धर्म सिमट कर रह गया है। आजकल बौद्ध धर्म को अपनाने वाले लोगों की संख्या बहुत कम है, ठीक है, और बौद्ध धर्म में जो लोग हैं उनकी भी संख्या बहुत कम है, ठीक है। तो जब बुद्ध ने मना कर दिया तो इनकी मौसी जी आई थी, ठीक है, महाप्रजापति गौतमी, जो कि इनकी उपमाता भी थी, मौस, मौसी जी थी इनकी, इनकी माँ की बहन, ठीक है। उन्होंने आकर के बुद्ध से मतलब प्रार्थना की, ठीक है, और फिर आनंद ने भी इनको समझाया, तब जाकर के बुद्ध ने महिलाओं के प्रवेश को अनुमति दी, ठीक है। देखो महिलाओं से होता क्या है कि आप जा रहे हो, अच्छे खासे जा रहे हो, ठीक है, एक सुंदर स्त्री आपके सामने से निकल जाए, आपका मन ना विचलित हो जाएगा। क्यों? क्योंकि महिलाएं जो होती हैं, स्त्री अपने आप में शक्ति है, इसीलिए हमारे देश में महिलाओं की पूजा होती है, देखोगे अगर आप, ठीक है। स्त्री को, महिला को शक्ति इसीलिए कहा गया क्योंकि महिलाओं के पास में अपनी खुद की एक शक्ति होती है, ठीक है, वो शक्ति है, इसीलिए बुद्ध ने कहा था कि भाई महिलाओं की प्रवेश इसमें नहीं होना चाहिए, ठीक है। बुद्ध की उपमाता जिनका नाम महाप्रजापति गौतमी, ये संघ में आने वाली पहली भिक्षुणी बनी थी। कई शिष्य, कई स्त्रियों, स्त्रियां जो संघ में आई वे धम्म की उपदेशिकाएं बन गईं, जो आगे चल कर के थेरी बनी, थेरी बनी, जिसका मतलब था ऐसी महिलाएं जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया है, ठीक है, मतलब ऐसी महिलाएं बन गई जिन्होंने निर्वाण प्राप्त कर लिया। तो देखिए काफ़ी अधिक यहाँ पर देखने को मिलता है। देखो आगे चल करके हुआ क्या था, जब महिलाओं का इसमें प्रवेश हो गया तो महिलाएं क्या है कि देखो आजकल तो हम लोग मजाक में कह देते हैं कि महिलाओं के पास में एक ज्ञान कम होता है, बुद्धि नहीं होती, ठीक है, दिमाग खाली होता है। उस टाइम पर क्या था, जो पुरुष थे वो तो अगर केवल पुरुष ही हैं तो वो लाइन बार अपने एक नीति से चलते रहते, लेकिन जब महिलाएं भी यहाँ पर प्रवेश लेने लगी तो इसमें धीरे धीरे अन्य कई सारे बदलाव आए, ठीक है। लोग जो पुरुष थे वो महिलाओं के पीछे पड़ने लगे। पीछे पड़ने का अर्थ है कि जब महिलाएं आएँ कुछ काम के लिए तो उनकी बात ज़्यादा सुनी जाने लगी, पुरुषों की यहाँ पर कम मतलब ए, पुरुषों की यहाँ पर क्या है कि कम योग्यता हो गई, ठीक है, पुरुषों को कम माना जाने लगा, महिलाओं को ज़्यादा माने जाने लगा। धीरे धीरे और भी कई सारे परिवर्तन आए और आगे आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इस वजह से महिलाओं की वजह से ये जो धर्म है कम साल तक चला, ठीक है। आगे बढ़ते, एक बार संघ में आ जाने के आ जाने पर सभी को बराबर माना जाता, चाहे वो महिला हो पुरुष हो, किसी भी जाति के हो, धर्म के हो, क्योंकि भिक्षु या भिक्षुनी बनने पर उन्हें अपनी पुरानी पहचान को त्याग देना पड़ता था। आप चाहे महिला हो पुरुष हो, किसी भी जाति धर्म मजहब की क्यों ना हो, अगर आपने एक बार संघ में ज्वाइन कर लिया, संघ को ज्वाइन कर लिया, संघ में आ गए, तो आप सभी के बराबर हैं। जो लोग संघ में, कितने भी अमीर बाप की औलाद क्यों ना हो, आप उसी के बराबर हो, ठीक है। संघ की संचालन पद्धति गणों और संघों की परंपरा पर आधारित थी, ठीक है। यानी जो गण और संघ की परंपरा जिसके बारे में हमने क्लास सिक्स में और क्लास ट्वेल्थ के पिछले चैप्टर्स में पढ़ा है, गण और संघ की परंपरा का अर्थ यहाँ पर यह है कि यहाँ पर सभी लोग एकत्रित होकर के बैठते थे, ठीक है, और मतलब इसके तहत लोग बातचीत के माध्यम से एक मत होने की कोशिश करते थे। कई सारे लोग एक साथ साथ बैठते थे और एक मत होते होने का प्रयास करते थे कि भाई हम सभी लोगों की जो मत है वो मिल जाएं, ठीक, किसी भी बात पर सभी लोग मिल के चर्चा करते थे। अगर संभव नहीं होता था, सभी लोगों के मत नहीं मिलते थे, तो मतदान द्वारा निर्णय लिया जाता जाता था कि जिस क्षेत्र में जिस बात पर ज़्यादा लोग एग्री करते थे वो बात मानी जाती थी, ठीक है। तो जो संघ की जो संघ है ये, ठीक है, संघ का जो संचालन होता था, इसमें जो भी नियम बनते थे, जो भी बातें होती थी, वो गण और संघ की परंपरा पर आधारित थे। बुद्ध के जीवन काल में और उनकी मृत्यु के बाद भी बौद्ध धर्म तेजी से फैला। इसका कारण यह था कि लोग समकालीन धार्मिक प्रथाओं से असंतुष्ट थे और उस युग में तेजी से हो रहे सामाजिक बदलावों ने उन्हें उलझनों में बांध के रखा था। देखो उस टाइम पर क्या था, बाल विवाह चल रहा था, उस टाइम पर सती प्रथा भी चल रही थी, उस टाइम पर देखो विधवा जो थी, विधवा औरतों का विवाह नहीं होता, सती प्रथा चल रही थी, और भी कई सारे काम थे। देखो अगर आप सनातन धर्म में देखो तो जातिवाद बहुत गहरे से फैल गया था। देखो जातिवाद में जब ये स्टार्टिंग में आया था तो इसमें छुआछूत नहीं था, लेकिन आगे चल करके इसमें छुआछूत फैल गया, ठीक है। छुआछूत नाम की एक बीमारी आ गई। अब जब छुआछूत नाम की बीमारी आ गई और भी कई सारी चीज़ें हैं, तो इसमें क्या है कि सनातन धर्म से भी लोग धीरे धीरे अलग होने का प्रयास करने लगे, ठीक है। तो यहाँ पर बौद्ध धर्म को काफ़ी सारे लोगों ने अपना लिया था। बौद्ध शिक्षाओं में जन्म के आधार पर श्रेष्ठता की बजाय जिस तरह अच्छे आचरण और मूल्यों को महत्व दिया गया, उससे महिलाएं और पुरुष इस धर्म की तरफ आकर्षित हुए। यहाँ पर क्या है कि अच्छे आचरण को, यहाँ पर आचरण और मूल्यों को जो महत्व दिया गया, ये इसके इसको बौद्ध धर्म को आगे बढ़ाने का के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहा था, ठीक है। इससे जो महिलाएं थीं और जो पुरुष थे इस धर्म की तरफ आकर्षित हुए। खुद से छोटे और कमजोर लोगों की तरफ मित्रता और करुणा के भाव के महत्व देने के आदर्श काफ़ी लोगों में काफ़ी लोगों को भाए थे यहाँ पर कि भाई खुद से छोटे और कमज़ोर लोग जो हैं इनकी तरफ मित्रता और करुणा के भाव को महत्व दिया जाए, ठीक है। जैसे कि भाई जो बड़े लोग हैं वो छोटे लोगों के प्रति मित्रता रखते थे, करुणा रखते थे, ठीक है, और आदर्श का भाव रखते थे, सभी के लिए समानता मतलब यहाँ पर देखने को मिली। तो आपने यहाँ पर देख लिया कि जो बौद्ध धर्म है इसके अनुयायी किस प्रकार से थे, ठीक है, अनुयायियों के बारे में किस प्रकार से फैला, ठीक है। और आपने देखा कि भाई व्यवहार में बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म के जो दो नियम यहाँ पर हमने दिया है कि किस प्रकार से बौद्ध धर्म की शिक्षाएं आगे बढ़ी थी। आपने ये भी देख लिया कि बुद्ध की शिक्षाएं क्या क्या रहीं, ठीक है, बुद्ध की शिक्षाएं क्या रहीं और कैसे बौद्ध धर्म की शिक्षाएं फैली, ठीक है। इसके अलावा आपने ये भी देख लिया यहाँ पर कि बुद्ध का जो ज्ञान है, ठीक है, बुद्ध और ज्ञान की खोज, बुद्ध को ज्ञान की खोज कैसे हुई, बुद्ध को ज्ञान का प्राप्त प्राप्ति कैसे हुई। इसके अलावा आपने जैन धर्म का विस्तार भी देखा कि जैन धर्म का विस्तार कैसे हुआ। आपने ये भी देखा कि लौकिक सिखों के आगे महावीर का संदेश, जो महावीर थे जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थकर, इन्होंने किस प्रकार से अपने संदेश दिए, ठीक है। इसके अलावा आपने नियतिवादी और भौतिकवादी को देखा, साथ ही साथ आपने बौद्ध ग्रंथ किस तरह से तैयार किए गए, तैयार और संरक्षित किए गए, आपने यहाँ पर यह भी देख लिया। साथ ही आपने ये भी देखा कि वाद विवाद और चर्चाएं, इनके माध्यम से किस प्रकार से चौंसठ संप्रदायों में से जो चौंसठ संप्रदाय थे किस प्रकार से वाद विवाद और चर्चाएं करते थे, कहाँ पर, कुटागारशालाओं में, ठीक है। आपने यज्ञों की परंपरा देखी, इसके अलावा यज्ञ और विवाद देखे किस प्रकार से ये सब होते थे, ठीक है, पृष्ठभूमि में। और इसके अलावा आपने सांची की एक झलक, सांची के बारे में भी यहाँ पर जानकारी प्राप्त की, जहाँ पर एक स्तूप मिलता है, ठीक है। यहाँ तक आपका Part 1 कंप्लीट होता है। अब आपका अगला आता है पार्ट 2, जो कि हम डिस्कस करेंगे। हाँ, स्तूप, स्तूप बनाए क्यों जाते थे, एक मिनट ये भी डिस्कस कर लेते हैं इसी पार्ट में, थोड़ा सा टाइम देखते हैं, एक घंटे के ऊपर हो गया। पार्ट 2 में हम स्तूप को डिस्कस करेंगे, स्तूप क्यों बनाए जाते थे इस चीज़ को डिस्कस करेंगे, स्तूप कैसे बनाए जाते थे इस चीज़ को डिस्कस करेंगे, स्तूप की संरचना कैसी थी, ठीक है, इस चीज़ को डिस्कस करेंगे, और स्तूप की खोज कैसे की गई, इन टॉपिक्स को हम डिस्कस करेंगे किसमें, अगले पार्ट में, यानी कि पार्ट 2 में। तो वेट कीजिएगा पार्ट 2 के लिए। एंड जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिएगा, जिन लोगों को एनसीईआरटी के नोट्स लेने हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स के हमने लिंक दे दी, जाकर के आप डायरेक्ट नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ, आप डेली आप सभी लोगों के लिए मॉर्निंग में छह बजे करंट अफेयर की क्लास आने लगी है, एंड सेकंड चैनल पर ज्योग्राफी की क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी हैं, तो जाइए जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोनों चैनल्स को। और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों। हाँ, लाइक कर देना, ठीक है, लाइक करना मत भूलना।